हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात मेरे शेर शेरनियों। गायत्री मंत्र में आप सभी का दिल खोलकर स्वागत है। ना थके हैं पैर अभी, ना हिम्मत हारी है, जज्बा है जीतने का इसीलिए सफर जारी है। जज्बा है, जुनून है, पागलपन है जीतने का, और इस बार तो सिलेक्शन चाहिए। आज मैं आपके सामने जो पुरस्कार अवार्ड्स 2023 के जनवरी से लेकर जो मई तक के जो महत्वपूर्ण अवार्ड्स हैं वो आपको पढ़ाने वाला हूं। परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण गायत्री मंत्र आपके लिए। धैर्य बनाए रखिएगा, धैर्य के साथ पढ़ते रहिए, याद मैं करवा दूंगा गारंटी के साथ में। आप तो बस लगातार इसको दो तीन बार जो है गायत्री मंत्र को देख लीजिएगा, आपको याद हो जाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। देखना, पहला है के आर गौरी अम्मा अवार्ड 2022 जो है वो डॉक्टर एलिडा गुएरा को मिला है, क्यूबा के सोशल एक्टिविस्ट है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये पहली बार दिया गया इसलिए बड़ा महत्वपूर्ण अवार्ड है। यूएन हैबिटेट अवार्ड जो है वो ओडिशा के जागा मिशन को मिला है, स्लम उन्नयन मिशन था, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। असम वैभव पुरस्कार जो है डॉक्टर तपन सैकिया को मिला है, ऑन्कोलॉजिस्ट है, कैंसर आपके स्पेशलिस्ट है, ध्यान रखिएगा। गोल्डन कैलासा जो अवार्ड है उन्होंने फ़िल्म को मिला है, राजस्थानी फ़िल्म है ये, और निर्देशक है इसके दीपांकर प्रकाश, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इकहत्तरवां मिस यूनिवर्स जो अवार्ड है वो बोनी गैब्रियल को मिला है, यूएसए की रहने वाली है। इससे दोस्तों पिछले वाला जो है वो हरनाज संधू भारत को मिला था, ठीक है। नंबर वन पुलिस थाना जो अवार्ड है वो अस्का पुलिस थाना गंजाम जिला उड़ीसा को मिला है, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 23 जनवरी को प्रदान करते हैं इसको। संस्थागत श्रेणी के अंदर ओडिशा आपदा प्रबंधन प्राधिकरण को मिला है। इसके अलावा लुंगलेई फायर स्टेशन मिजोरम जो है इसको प्राप्त हुआ है, ठीक है। पद्म विभूषण 2023 छह व्यक्तियों को प्राप्त हुआ है। श्रीनिवास वर्धन अमेरिका के हैं, इसके अलावा बालकृष्ण दोषी गुजरात के आपके आप दोस्तों आपके वास्तुकला संबंधित है, अभी हाल ही में निधन हुआ। जाकिर हुसैन तबला वादक के महाराष्ट्र के रहने वाले, ठीक है। एस एस कृष्णा कर्नाटक के दोस्तों आपके रहने वाले हैं। दिलीप महालनोबिस अभी हाल ही में निधन हुआ है, ये आपके पश्चिम बंगाल के हैं, ओ आर एस की घोल करने वाले। और मुलायम सिंह यादव समाजवादी पार्टी के नेता पर उत्तर प्रदेश के रहने वाले, अभी हाल ही में निधन हुआ। तो छह व्यक्तियों को पद्म विभूषण मिला है, श्रीनिवास, बालकृष्ण दोषी, जाकिर हुसैन, एस एस कृष्णा, दिलीप महालनोबिस और मुलायम सिंह यादव। आगे देखिएगा, ग्रैमी दोस्तों पुरस्कार जो है म्यूजिक के क्षेत्र में प्राप्त होता है, इस बार रिकी केज को मिला है और ये तीसरी बार जो है इनको प्राप्त हुआ है, ठीक है। इनका एल्बम कौन सा है? डिवाइन टाइटन्स जो है ये इनका एल्बम है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। Mathrubhumi book of the year पुरस्कार पूछो आपसे, Mathrubhumi book of the year पुरस्कार जो है डॉक्टर पैगी महन को दिया गया, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। राजा राम मोहन राय पुरस्कार जो है वो पत्रकार एबी के प्रसाद को दिया गया, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। प्रेसिडेंट कलर अवार्ड हरियाणा पुलिस को मिला इस बार आपको ध्यान रखना है, ठीक है? एंटरप्रेन्योर ऑफ़ the year पुरस्कार जो है सज्जन जिंदल को प्राप्त हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है? मार्कोनी पुरस्कार दोस्तों, इसको दूर संचार का नोबेल पुरस्कार कहते हैं, ये इस बार कंप्यूटर वैज्ञानिक हरि बालकृष्णन जो है इनको प्राप्त हुआ है। इसके बाद देखिएगा ऑस्कर अवार्ड 2023 अति महत्वपूर्ण सवाल, इस बार 95 नंबर का था, लॉस एंजल्स को प्रदान करता है अमेरिका के अंदर, इसे अकेडमी अवार्ड भी कहते हैं। अगर आपसे पूछ ले तो सर्वश्रेष्ठ एक्टर का अवार्ड है वो द बेहेल फ़िल्म के लिए ब्रेंडन फ्रेजर को दिया गया, आपको ध्यान है। एक्टर का अवार्ड ब्रेंडन फ्रेजर को प्राप्त हुआ है, the whale film के लिए प्राप्त हुआ है, ठीक है। बेस्ट तो एक्ट्रेस का अवार्ड मिशेल योहो को प्राप्त हुआ है, ये पहली एशिया की आपके महिला है जिनको ये अवार्ड प्राप्त हुआ है, ठीक है। बेस्ट पिक्चर का अवार्ड जो है वो everything everywhere all at once जो है इस फ़िल्म को प्राप्त हुआ है। बेस्ट सॉन्ग दोस्तों अवार्ड जो है नाटू नाटू को प्राप्त हुआ है, आर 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 फ़िल्म है, एम एम कीरवानी संगीतकार, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री का जो अवार्ड है the elephant whispers को मिला है और कार्तिकी गोंजाल्विस जो है ये इसके निर्देशन है, आपको ध्यान रखना है। भारत को इस बार दो ऑस्कर अवार्ड मिले, बेस्ट सॉन्ग दोस्तों अवार्ड जो है और बेस्ट शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म जो है ये भारत के खाते में गए, ये आपको ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद देखिएगा अगला है फीफा दोस्तों, अगर पूछे आपसे गोल्डन बोर्ड अवार्ड फीफा आपके वर्ल्ड कप के अंदर लियोनेल मेसी को मिला, अर्जेंटीना के खिलाड़ी है, ठीक है। गोल्डन बूट जो अवार्ड है किलियन एम्बापे को मिला, कहां के दोस्तों आपके, ये फ्रांस के खिलाड़ी थे। अगर दोस्तों पूछे आपसे फीफा के सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी 2022 से कौन है, वो लियोनेल मेसी हो गए दोस्तों। अगर पूछे आपसे सर्वश्रेष्ठ तो आपके पूछे आपसे फीमेल प्लेयर कौन है, तो वो एलेक्सिया पुटेलेस है, स्पेन की है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद देखिए दोस्तों अगला है बीबीसी पूछे आपसे 2022 के स्पोर्ट्स वुमेन अवार्ड किसको मिला, मीराबाई चानू वेट लिफ्टर है, आप जानते हो, ठीक है। पैरा दोस्तों स्पोर्ट्स वुमेन पूछे आपसे दिव्यांग स्पोर्ट्स वुमेन अवार्ड किसको मिला है, भाविना पटेल को मिला, टेबल टेनिस की खिलाड़ी है, ठीक है। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड छापना प्रीतम सिवाच को मिला है, हॉकी की खिलाड़ी है, आपको ध्यान रखना है। आपके दिमाग में सवाल आएगा सर इतने सारे अवार्ड कैसे याद होंगे, चिंता मत कीजिए, आप तो बस लगातार क्लास में बने रहिएगा, मैं आपको याद करवा दूँगा, ठीक है। आगे देखिएगा अगला अवार्ड है प्रित्जकर अवार्ड, आर्किटेक्चर का अवार्ड, आपके वास्तुकला का अवार्ड है, डेविड चिपरफील्ड को इस बार प्राप्त हुआ, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। व्यास सम्मान पूछे आपसे, अरे ज्ञान चतुर्वेदी को प्राप्त हुआ है, पागल खाना उपन्यास के लिए प्राप्त हुआ है, ठीक है। अगर दोस्तों पूछूं आपसे सरस्वती सम्मान जो है वो शिव शंकरी को मिला है भगवान के नाम पर दोस्तों, और सूर्यवंशम उपन्यास के लिए दिया गया, ठीक है। आगे देखिएगा गवर्नर ऑफ the year जो पुरस्कार है वो आरबीआई के जो गवर्नर है शक्तिकांत दास को इस बार प्राप्त हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पार्टनरशिप फॉर हेल्दी सिटीज दोस्तों अवार्ड WHO का ये अवार्ड है और बंगलुरु को ये प्राप्त हुआ है भारत में, ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखिएगा स्पिरिट ऑफ़ the cricket, खेल भावना दिखाने के लिए नेपाल के विकेट कीपर आसिफ शेख जो है, इनको सम्मानित किया गया, ठीक है। एबल पुरस्कार तो पूछो आपसे, मैथमेटिक्स क्षेत्र में मिलता है, अर्जेंटीना के लुइस कैफेरली जो है, इनको इस बार प्राप्त हुआ है, ठीक है। वन्य जीव पूछूँ आपसे, वन्य जीव संरक्षण जो पुरस्कार है, वो आलिया मीर को मिला है, जम्मू कश्मीर के आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चिल्ड्रंस चैंपियंस अवार्ड पूछूँ आपसे, ये किसको प्राप्त हुआ है? असम का एक एनजीओ है, तपोवन नाम से इसको प्राप्त हुआ है, ठीक है। आगे देखिएगा, जैन नेक्स्ट एंटरप्रेन्योर अवार्ड दोस्तों आपसे पूछे आपसे, अरे सो ईशा अंबानी जो है, इनको ये प्राप्त हुआ है, ठीक है। Knight of the Legion of Honour तो आपसे पूछे आपसे, फ्रांस का जो सर्वोच्च सम्मान है, वो किरण नादर को प्राप्त हुआ है, और अभी दोस्तों हाल ही में एन चंद्रशेखरन जो है, इनको प्राप्त हुआ ठीक है। तो फ्रांस का सर्वोच्च आपके नागरिक सम्मान जो है, किरण नादर और एन चंद्रशेखरन प्राप्त हुआ, Knight of the Legion of Honour award, ठीक है। The Order of the White Eagle दोस्तों पूछे आपसे कि पोलैंड का पूछूँ आपसे, पोलैंड का जो सर्वोच्च सम्मान है वो जेलेंस्की को मिला है, यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की, आपको ध्यान रखना, ठीक है। The order of the White Eagle Poland का सर्वोच्च सम्मान है, आपके जेलेंस्की साहब को मिला, ध्यान रखना, ठीक है। आगे देखिएगा, वैक्सीन इंडस्ट्री एक्सीलेंस अवार्ड जो है, इसको आपके भारत बायोटेक जो कंपनी है हैदराबाद वाली, जिसने कोवैक्सीन बनाई थी, इसको प्राप्त हुआ है, ठीक है। फेमिना मिस इंडिया 2023 अवार्ड पूछे आपसे, राजस्थान की जो नंदिनी गुप्ता है, इनको इस बार जो अवार्ड प्राप्त हुआ है। संतोकबा मानवतावादी पुरस्कार पूछूँ आपसे, लद्दाख के जो सोनम वांगचुक हैं, इनको यह अवार्ड प्राप्त हुआ है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड ये सेकंड बार प्राप्त हुआ है, पहली बार प्रधानमंत्री साहब को मिला था और सेकंड बार जो है वो आशा भोसले जी को प्राप्त हुआ है, ठीक है। ग्लोबल गोल्ड सो अवार्ड पूछूँ आपसे, ये पावर ग्रिड जो कॉर्पोरेशन जो भारत की ग्यारहवीं महारत्न कंपनी है, उसको कौन सा अवार्ड मिला है? ग्लोबल गोल्ड अवार्ड जो है प्राप्त हुआ है, ठीक है। फ़िल्म फेयर दोस्तों अवार्ड अगर पूछूँ आपसे, अभी दोस्तों हाल ही में मुंबई में इसका आयोजन होगा है 68 नंबर का फ़िल्म फेयर अवार्ड था। फ़िल्म कौन सी है? गंगूबाई काठियावाड़ी दोस्तों पूछे आपसे, एक्टर कौन है? आलिया भट्ट है, इसी फ़िल्म की आपकी एक्ट्रेस है। एक्टर कौन है? राजकुमार राव है। और लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जो है प्रेम चोपड़ा को प्राप्त हुआ है, ठीक है। अरे नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या, ठीक है, वही प्रेम चोपड़ा। फ़िल्म का अवार्ड गंगूबाई काठियावाड़ी को, एक्ट्रेस का अवार्ड आलिया भट्ट को मिला है, एक्टर का अवार्ड राजकुमार राव को मिला है और लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जो है प्रेम चोपड़ा को मिला। कौन सा आपके 68 हुंडई फ़िल्म फेयर अवार्ड, ठीक है। इसके बाद देखिएगा ग्रीन वर्ल्ड अवार्ड 2023 जो है वो चेन्नई मेट्रो को प्राप्त हुआ है, ठीक है। इसके बाद में पुलित्जर से पूछूँ आपसे, अरे पत्रकारिता क्षेत्र में आपके पता है, अगर पूछा आपके इसमें कौन सा अवार्ड मिला है? पुलित्जर अवार्ड मिला है, किसको दोस्तों मिला? अंतरराष्ट्रीय रिपोर्टिंग के क्षेत्र में न्यूयॉर्क टाइम जो है इसको ये अवार्ड प्राप्त हुआ है, ठीक है। केरल सिल्स अवार्ड जो है वो फातिमा अस्कर को मिला है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद देखना लॉरियस अवार्ड पूछूँ आपसे, स्पोर्टमैन अवार्ड लियोनेल मेसी को मिला, अर्जेंटीना फुटबॉलर, ध्यान रखना, ठीक है। स्पोर्ट्स वुमेन अवार्ड जो है वो सैली फ्रेजर को मिला है। देखो ये तो आपको याद होगा, ये आपको ध्यान रखना है। स्पोर्ट्स वुमेन जो अवार्ड है वो सैली फ्रेजर को मिला है, जमैका की एथलीट है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पुरस्कार पूछूँ आपसे तेईस का जो है किसको मिला है? मुख्यमंत्री साहब हमारे योगी आदित्यनाथ जो है, इनको यह अवार्ड प्राप्त हुआ है। इसके बाद देखना सागर श्रेष्ठ सम्मान से पूछे आपसे, ये कोचिन पोर्ट को प्राप्त हुआ है। UK Asian film festival award जो है ये भगवान दोस्तों भरोसे जो फ़िल्म है, अगर कौन दोस्तों पूछे आपसे डायरेक्टर कौन है इसके, शिलादित्य बोरा डायरेक्टर है इसके, भगवान भरोसे फ़िल्म जो है इसको ये अवार्ड प्राप्त हुआ है, ठीक है। पापुआ न्यू गिनी से पूछे आपसे, पापुआ न्यू गिनी और फिजी और पलाऊ, इनका जो सर्वोच्च सम्मान है अभी हाल ही में प्रधानमंत्री जी को प्राप्त हुआ है। पूछे दोस्तों आपसे पोलैंड वाला किसको मिला, जेलेंस्की को मिला, ठीक है। अगर पूछे पापुआ न्यू गिनी या फिर दोस्तों फिजी और पलाऊ किसको मिला है, वो प्रधानमंत्री साहब को मिला है। और सूरीनाम वाला के सूरीनाम वाला जो है हमारे राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को प्राप्त हुआ है, ठीक है। इसके बाद देखना अंतरराष्ट्रीय तो पूछे अंतरराष्ट्रीय बुकर जो पुरस्कार है तेईस वाला वो जॉर्जी गोस्पिडनोव को प्राप्त हुआ है, बुल्गारिया की रहने वाली है, टाइम शेल्टर के लिए प्राप्त हुआ है, आपको ध्यान रखना। इससे पिछला वाला दोस्तों याद करो आपके, अरे 2022 वाला दोस्तों आपके गीतांजलि श्री को मिला था, रेत की समाधि के लिए प्राप्त हुआ है, ठीक है। आईफा अवार्ड स्टार लगा दोस्तों, आईफा जो अवार्ड है 2023 का जो अवार्ड है यूएई के अंदर इसका आयोजन हुआ दोस्तों, अबू धाबी के अंदर आयोजन होता है। सर्वश्रेष्ठ जो फ़िल्म का अवार्ड है वो दृश्यम टू को प्राप्त हुआ है दोस्तों। एक्टर का जो अवार्ड है वो ऋतिक रोशन को प्राप्त हुआ विक्रम बेदा के लिए। एक्ट्रेस का जो अवार्ड है वो आलिया भट्ट को मिला, गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए मिला है। और दोस्तों उत्कृष्ट उपलब्धि जो अवार्ड आपके पूछे कमल हासन को प्राप्त हुआ है, ठीक है। फ़िल्म का अवार्ड दृश्यम टू है, एक्टर का अवार्ड ऋतिक रोशन है, एक्ट्रेस का अवार्ड आलिया भट्ट है, और जो उत्कृष्ट उपलब्धि का जो अवार्ड है वो कमल हासन को प्राप्त हुआ। आईफा अवार्ड कब हुआ दोस्तों? यूएई के अंदर हुआ, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद देखिएगा डैग हैमर स्कोल्ड मेडल दोस्तों पूछे आपसे, ये अभी दोस्तों शांति जो अभियान थे उसमें शिशुपाल सिंह राजस्थान के थे, सांवला राम बिश्नोई राजस्थान के थे और सावेर ताहिर अली जो है, इन तीनों को यह अवार्ड मिला है। Dag Hammarskjold award Ruchira Kamboj ने अवार्ड दिए थे, ठीक है। छिहत्तरवां Cannes film festival Paris France के अंदर होता है। इसमें दोस्तों महत्वपूर्ण अवार्ड कौन सा है? पालमे दी, पालमे दी और अवार्ड है। किस फ़िल्म को प्राप्त हुआ है? Anatomy of a fall film जो है इसको प्राप्त हुआ है। अगर आपसे पूछ ले किसने बनाई फ़िल्म जो है, जस्टिन ट्राइट ने बनाई थी आपको था ना। और इसके अलावा दोस्तों मानद पालमे दी अवार्ड जो है वो माइकल डगलस को प्राप्त हुआ, दोनों आपको ध्यान रखने। इसके बाद देखिएगा सत्तावनवां जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है वो दोस्तों दामोदर मोजा को प्राप्त हुआ है। आप जानते हो 56 जो है वो आपके नीलमणि फूकन को प्राप्त हुआ है। ये आपके बहुत सारे अवार्ड मैंने करवाए लगातार लगातार दोस्तों आपके सामने जो अवार्ड है मैं हर क्लास में आपको लेकर आऊँगा, जिससे आपको जल्दी जल्दी ये याद हो जाएँगे। आइए चलते हैं अपनी फूल पत्ती वाली क्लास की तरफ।
करूँ? हेलो, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात मेरे शेर शेरनी उत्कर्ष परिवार में आप सभी का दिल खोलकर स्वागत है। हो चुका आगाज़ का युग बदलने की तैयारी, जीत उसी की होगी जिसका संघर्ष है जारी। जो पसीना बहाएगा मैदान जीत कर ले जाएगा। अति महत्वपूर्ण क्लास करंट अफेयर्स को उसकी औकात दिखाने के लिए बोलो बांके बिहारी लाल की जय। और तुम तो मेरे मांझी हो रहे, जब तक तोड़ोगे नहीं छोड़ने वाले तुम हो भी नहीं। बिल्कुल पिंटू सिंटू, क्या बात है, विजया, संजना, जयदीप, सुनील, अभिषेक, दीपिका, धर्मेंद्र, बिल्कुल बिल्कुल वेद प्रकाश, रोहित, मनीष, सभी का स्वागत है। आइए शुरुआत करते हैं क्लास की। करंट अफेयर्स के लिए अति महत्वपूर्ण क्लास 28 सितंबर 2023 दैनिक समसामयिकी की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं को नेस्तनाबूद करने के लिए अति महत्वपूर्ण। सुनिए आज की महत्वपूर्ण सुर्खियां। उन्नीसवां एशियाई खेल में 50 मीटर राइफल्स थ्री पी व्यक्तिगत स्पर्धा में सिफर कौर समरा ने जीता स्वर्ण पदक।
ऑस्कर 2023 ऑस्कर 2024 में Malayalam film 2018 everyone is a hero को मिली ऑफिशियल एंट्री। आज मनाया जाएगा विश्व समुद्री दिवस, वर्ल्ड मैरीटाइम डे 2023। तेरहवां हिंद प्रशांत सेना प्रमुखों का सम्मेलन नई दिल्ली में हुआ आयोजित। JP Morgan Chase and company Bharat के सरकारी बॉन्ड को इंडेक्स इमर्जिंग मार्केट सूचकांक जीबीआईईएम में करेगा स्थापित। फोनपे ने गूगल के पेड फोनपे ने गूगल के प्ले स्टोर एकाधिकार को चुनौती देने के लिए लॉन्च किया Indus app store. India smart city conclave 2023 Indore Madhya Pradesh में हुआ आयोजित। केंद्र सरकार ने अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड में A F S P A arm force special power act की समय सीमा छह महीने के लिए बढ़ाई। I R D I insurance and insurance regulatory and development authority of India all in one किफायती बीमा कवर बीमा विस्तार करेगा प्रारंभ। बिहार में मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना होगी प्रारंभ। गूगल ने मनाया अपना पच्चीसवां हैप्पी बर्थडे। आज का मोटिवेशन कोट आपको ऊर्जावान बनाएगा, चेहरे पर मुस्कान लेकर आएगा और माँ तेरे पसीने की हर बूंद को मोतिया चमकाऊँगा, सपने बड़े देखना माँ, पूरा करके शेर शेर नहीं दिखलाएगा। सुनिए, सारी दुनिया कहने लग जाए कि तुम ये नहीं कर सकते, तब चुपके से अपने दिल से कहो अब समय आ गया है संघर्ष करने का और शुरू हो जाओ, तुम्हारी जीत पक्की है। जब दुनिया से कहने लग जाए ना कि आप कुछ नहीं कर पाओगे, आपकी हार होने वाली है, तो ध्यान रखना वही सही समय रसगुल्ला करतब दिखाने का। अब दोस्तों हेड भी आपका है, सिक्का उछल चुका है मेरे दोस्तों, हेड भी आपका और टेल भी आपका है। अब आपको तय करना है कि आपको कितनी मेहनत करनी है। ध्यान रखना दोस्तों, अगर चाहते हो, अगर चाहते हो अपने माँ बाप को तो आपके राजा की तरह जीना चाहते हो उनको, तो आपको जमकर पसीना बहाना होगा। अगर आप चाहते हो कि वो जो है वो आपके अपनी जो जिंदगी है उसको अच्छी तरह से जी सके, तो उसके लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा। बिना आपकी मेहनत के कुछ भी संभव नहीं हो पाएगा। ठीक है, आइए शुरुआत करते हैं क्लास की। क्वेश्चन नंबर वन देखना, हाल ही में 19वां एशियाई खेल आपकी जान को आफत दोस्तों कौन सा खेल है? वो है एशियन गेम्स। पर दोस्तों बड़ी खुशी की बात है कि हम दोस्तों गोल्ड जीत रहे हैं, गोल्ड जीत रहे हैं, करंट अफेयर्स लगातार बढ़ता जा रहा है ना। आप गोल्ड जीत रहे हैं, करंट अफेयर्स लगातार बढ़ रहा है। देखिएगा 19वां एशियाई खेल में 50 मीटर राइफल्स थ्री पी व्यक्तिगत स्पर्धा में पूछूँ आपसे, अभी दोस्तों हाल ही में किसने गोल्ड जीता है? देखिए सो पहली बात तो आपके एशियन गेम्स पूछे आपसे, एशियन गेम्स पूछूँ आपसे, अरे कौन से सो कौन से नंबर के छाप सो, ये 19वें नंबर के हैं, आप जानते हो ये 19वें नंबर के हैं। ऐसे पहले वाला सो फर्स्ट नंबर वाला कहाँ हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन सौ दिल्ली के अंदर हुआ था आपके। क्या दोस्तों इससे क्या दोस्तों भारत जो है कभी दोस्तों होस्ट किया इसको? सो, सो भारत ने आपकी सो भारत ने छापना, इंडिया ने इसको दो बार होस्ट किया है। कब कब रसगुल्ला छापना? उन्नीस सौ इक्यावन दोस्तों हमने होस्ट किया है और उन्नीस भी हमने होस्ट किया है, ये आपको याद होगा, ठीक है। अगर पूछे आपसे तो इस बार से पूछे आपसे, इस बार जो है तो तेईस में इसका होस्ट कौन दोस्तों आपके, तेईस में पूछूँ आपसे इसका होस्ट कौन छापना, होंगजो जो है चीन वाला जो स्थान है वो तेईस में इसका होस्ट हो गया है, ये भी आपको छापना। और सो पूछूँ आपसे पिछली बार जो था आपके वो इसका होस्ट था दोस्तों इंडोनेशिया जो है वो पिछली बार होस्ट था, ये भी आपको याद होगा। ये तो बेसिक जानकारी जो आपको पता होनी चाहिए कि उन्नीसवां नंबर का है, पहला नंबर वाला कहाँ हुआ था, इंडिया कब कब होस्ट किया है, तेईस वाला इस बार कहाँ हो रहा है, इससे पहले वाला कहाँ हुआ, ये तो आपको पता है, ठीक है। बाकी दोस्तों देखते हैं एशियन स्थापना उन्नीसवां एशियन गेम्स, उन्नीसवां एशियन जो गेम्स है, पहला सो पहला पॉइंट छापना आपके, पहला पॉइंट इसमें भारत के ध्वजवाहक जो थे वो कौन छापना, तो भारत के पूछूँ आपसे ध्वजवाहक कौन, फ्लैग बेरियर कौन आपके दो थे आपके, हरमनप्रीत सिंह थे, याद करो हरमनप्रीत सिंह खिलाड़ी किसके सो हॉकी के खिलाड़ी है ये, इनको बार बार लिखोगे तभी आपको याद रहेंगे। ये जो गोल्ड है ना क्रम से लिख लो मेरे साथ में, देखो पाँचों गोल्ड में लिखाऊँगा आज आपको ना, ये पाँचों गोल्ड आपको याद करना है, आगे आएँगे तो आपको और गोल्ड लिखाऊँगा, जब दोस्तों अंत होगा ना एशियन गेम्स का तो सारे गोल्ड आपको याद हो जाएँगे, आपको गोल्ड तो कम से कम याद करना ही है, ठीक है। ध्वजवाहक पूछूँ आपसे हरमनप्रीत सिंह हॉकी दोस्तों आपके, और लवलीना बोरगोहेन छापना सो ये खेल कौन सा बॉक्सिंग का खेल है, ये दोनों के नाम आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब दोस्तों पूछूँ आपसे सो एशियन तो आपके उन्नीसवां एशियन गेम्स में हमने सो पहला सो पहला गोल्ड पूछे आपसे, जो आपके पहला गोल्ड पूछूँ आपसे किसमें सो शूटिंग में छापना, पहला गोल्ड जीता शूटिंग के अंदर पूछे आपसे, सो पहला गोल्ड पूछूँ आपसे शूटिंग में 10 मीटर सो 10 मीटर जो राइफल्स है इसमें जीता, ये भी आपको छापना, लिख लीजिए। सो ये पहला गोल्ड है उन्नीसवें एशियन गेम्स का पहला गोल्ड पूछे आपसे शूटिंग दोस्तों जीता हमने आपके। अगर पूछूँ आपसे तो आपके कौन से खिलाड़ी आपके ऐश्वर्या, सो ऐश्वर्या छापना, ऐश्वर्या सो आपके साथ रुद्रांश, ऐश्वर्या रुद्रांश और आपके दिव्यांश पवार जो है इन्होंने जीता, ये भी आपको छापना है। पहला गोल्ड है इसलिए आपको पूरा ध्यान रखना, पहला गोल्ड कौन सा इवेंट है, शूटिंग दोस्तों इवेंट है, इसके अंदर 10 मीटर राइफल्स आपका इवेंट हो गया है, ऐश्वर्या रुद्रांश दिव्यांश तीनों ने जीता है, पहला गोल्ड आपको छापना है, ठीक है। अगर पूछूँ आपसे सेकंड पूछा आपसे सेकंड गोल्ड छापना, सो सेकंड गोल्ड जो है छापना, सेकंड गोल्ड जीता हमने किसके अंदर, सो सेकंड गोल्ड जीता है हमारी जो महिला क्रिकेट टीम है, तो हमारी जो महिला क्रिकेट टीम है इसने सेकंड गोल्ड जीता, ये भी आपको छापना है, ठीक है। पूछे आपसे किसको हरा के, श्रीलंका को हरा के जीता, ये भी आपको ध्यान है, श्रीलंका को श्रीलंका को हराकर हमने गोल्ड जीता। एशियन हमारी जो महिला क्रिकेट टीम है ये सेकंड दोस्तों गोल्ड हो गया। अगर पूछूँ आपसे थर्ड से पूछे आपसे थर्ड गोल्ड हमने पूछूँ आपसे तो थर्ड गोल्ड हमने छापना इकतालीस साल बाद पूछा है थर्ड गोल्ड इकतालीस साल बाद हमने हॉर्स राइडिंग जो सो हॉर्स राइडिंग छापना जो घुड़सवारी है इसमें जीता है थर्ड गोल, ये भी आपको छापना है, ठीक है। Horse riding so horse riding जो है इसमें हमने थर्ड गोल जीता है, ये भी आपको छापना है। इकतालीस सालों बाद आपके, क्योंकि दोस्तों इससे पहले इसमें उन्नीस सौ बयासी में हमने तीन गोल्ड जीते थे इसके अंदर सो, अब दोस्तों वापस हमने क्या है इकतालीस साल बाद क्या है गोल्ड जीता है हॉर्स राइडिंग में। तो पहला गोल्ड पूछे आपसे, पहला गोल्ड शूटिंग के अंदर दस मीटर राइफल्स, ये भी छाप लेना, दस मीटर राइफल्स में ना। सेकंड गोल्ड महिला क्रिकेट टीम ने जीता है, श्रीलंका को हरा के जीता। तो थर्ड गोल्ड पूछूँ आपसे, थर्ड जो गोल्ड हमारा वो घुड़सवारी हॉर्स राइडिंग में आया है, उन्नीस सौ बयासी के बाद इकतालीस साल बाद जो है घुड़सवारी में हमने गोल्ड जीता। ये तीन तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं, ठीक है। अब दोस्तों दो गोल्ड आपके सो, अब दोस्तों फोर्थ आपके सो दो गोल्ड आ चुके हैं, फोर्थ गोल्ड और सो फिफ्थ गोल्ड जो है ये सो कल आए थे, इनके बारे में चर्चा। फोर्थ गोल्ड पूछूँ आपसे, फिफ्थ गोल्ड पूछूँ आपसे, दो गोल्ड कल आए, इनके बारे में चर्चा हम करने वाले, ठीक है। आप पूछोगे सर जो फोर्थ गोल्ड है, सो पूछोगे आप सर जो फोर्थ गोल्ड छापना सो ये आपके शूटिंग, सो कौन सा शूटिंग सो खेल जो है, सो निशानेबाजी जो खेल है इसमें जीता है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। फोर्थ गोल्ड पूछूँ आपसे कौन सा तो खेल आपके शूटिंग दोस्तों खेल हो गया है, शूटिंग का सेकंड गोल, अरे शूटिंग का सेकंड गोल हो गया ना आपके, पहला गोल तो आपके फर्स्ट वाला गोल्ड था आपके, सेकंड दोस्तों ये आ चुका है आपके सामने। सो पूछे आपसे 303 खिलाड़ी थी छापना, मनु भाकर, तो मनु भाकर ईशा सिंह छापना, मनु भाकर सो आपके मनु भाकर ईशा सिंह छापिएगा, मनु भाकर हो गए एक खिलाड़ी इसके अंदर, ईशा सिंह हो गए आपके, और सो रिदम हो गई, ये तीन खिलाड़ी हैं इन्होंने जीता है छापना, मनु भाकर ईशा सिंह रिदम, ये तीन खिलाड़ी आपके सामने। सो पूछूँ आपसे इवेंट कौन सा है, 25 मीटर पिस्टल है, ये भी आपको छापना है। तो पूछूँ आपसे 25 मीटर पिस्टल शूटिंग के अंदर जो है मनु भाकर ईशा सिंह रिदम दोस्तों आपके इन तीनों ने गोल्ड जीता है और ये हमारा फोर्थ गोल्ड हो गया, ठीक है। अगर पूछे आपसे फिफ्थ गोल्ड पूछा थे, फिफ्थ गोल्ड सो ये भी शूटिंग का गोल्ड छापना, फिफ्थ गोल्ड भी किसका, शूटिंग का गोल्ड, ठीक है। फिफ्थ भी किसका, शूटिंग का। शूटिंग में कितने हो चुके हैं, शूटिंग तो तीन हो चुके हैं ना, तीन गोल्ड शूटिंग में हमारे हो चुके हैं। फिफ्थ गोल्ड भी शूटिंग का गोल्ड सो आपके, अगर पूछे आपसे तो जीतना है, पूछे आपसे तो नाम कौन सा छापना, नाम सवाल, सवाल तो यही पूछा है, सवाल आपका यही देखना, सवाल क्या है कि उन्नीसवां एशिया खेल में पचास मीटर राइफल्स में थ्री पी व्यक्तिगत स्पर्धा में पूछे आपसे गोल्ड जीतने वाली कौन आपके, सिफत कौर छापना, सिफत कौर समरा जो है वो गोल्ड जीतने वाली है पचास मीटर राइफल्स में। लिख लीजिए, पूछे दोस्तों आपसे फिफ्थ गोल्ड पूछो आपसे ना, फिफ्थ गोल्ड जो है छापना सो वो सिफत कौर सिमरा, कौन है, सिफत कौर समरा जो है, सिफत कौर समरा छापना, ये सो फिफ्थ गोल्ड हो गया आपके सामने। पूछे आपसे इवेंट कौन सा है, पचास मीटर सौ पचास और पचास मीटर जो राइफल्स इवेंट है इसमें जीता, ये भी आपको छापना है, ठीक है। तो पचास मीटर राइफल्स इवेंट में सिफत कौर समरा ने शूटिंग के अंदर गोल्ड जीत लिया है। कुल पाँच गोल्ड हो चुके हैं। फिर देख लीजिए, पहला गोल्ड शूटिंग के अंदर आपके, सेकंड आपके, सो आपके सेकंड गोल आपके महिला क्रिकेट टीम में, थर्ड दोस्तों कौन सा आपके, थर्ड गोल्ड हॉर्स राइडिंग के अंदर सो, और फोर्थ गोल्ड पूछूँ आपसे, फोर्थ गोल्ड छापना शूटिंग के अंदर हो गया फोर्थ गोल्ड। तीन नाम आपके सामने, मनु भाकर, ईशा सिंह, रिदम सागर, तीन दोस्तों नाम मनु भाकर, मनु भाकर, रिदम और ईशा सिंह, ये आपके फोर्थ गोल्ड हो गया सो, और ये फिफ्थ गोल्ड हो गया आपके सामने शूटिंग के अंदर ही है, पचास मीटर सो राइफल्स के अंदर छापना सिफत कौर समरा ने जीता है। ये पाँच गोल्ड आपके सामने हो चुके हैं, इन पाँचों को आपको ध्यान रखना है। आगे दोस्तों और गोल्ड आएँगे तो और लिखाऊँगा आपको। आंसर हो गया हमारा सिफत कौर समरा, आंसर हो गया है पचास मीटर में सिफत कौर समरा, और तो पच्चीस मीटर में मनु भाकर, ईशा सिंह और आपके रिदम, वो पच्चीस मीटर के अंदर है। तो दस मीटर में पूछूँ आपसे, दस मीटर में तीन हो गए ना, तीन हो गए, देखो पचास मीटर वाला हो गया कौन सा, सिफत कौर समरा, ठीक है। पच्चीस मीटर वाला सो कौन सा हो गया आपके, वो हो गया आपके मनु भाकर, ईशा और आपके रिदम, ठीक है। और तो दस मीटर वाला पूछे आपसे, वो कौन सा आपके दस मीटर वाला, ये हो गया आपके पहला जो आपके गोल्ड था दस मीटर है, ऐश्वर्या, रुद्रांश, दिव्यांश, ये तीनों आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है। आगे आगे बढ़िएगा देखना, नेक्स्ट सवाल आपके सामने जो आने वाला है वो देखिए, वो दोस्तों आपके आने वाला सवाल है, हाल ही में ऑस्कर 2024 में सर्वश्रेष्ठ विदेशी फिल्म, विदेशी भाषा फिल्म श्रेणी में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाली पूछूँ आपसे फिल्म कौन सी आपके, which film will represents India in the best foreign language film category at Oscar 2024 recently, वो आपके सामने रॉकी और रानी की प्रेम कहानी, ओ भाई साहब रॉकी रानी की प्रेम कहानी 2018, everyone is the hero, Mrs Chatterjee versus Norway और बालागम और रॉकी और रानी की प्रेम कहानी, चार ऑप्शन आपके सामने। सो अभी दोस्तों हाल ही में आपके, अभी दोस्तों हाल ही में ऑस्कर अवार्ड अपना, अभी दोस्तों हाल ही में सो ऑस्कर अवार्ड 2024 के लिए, सो 2024 के लिए ऑफिशियली एंट्री पूछूँ आपसे, ऑफिशियली एंट्री करने वाली पूछे आपसे, ऑफिशियली एंट्री करने वाली, सो ऑफिशियल एंट्री करने से भारत की आपको तो पूछो आपसे कौन सी, तो कौन सी फिल्म आपके ऑफिशियल एंट्री कर चुकी है ऑस्कर अवार्ड के अंदर छापना, वो तो फिल्म कौन सी है 2018 एवरीवन is the hero, कौन सी 2018 so everyone is the hero film है, ये भी आपको छापना, ठीक है। 2018 everyone is the hero film है, ये आपको छापना है, ठीक है। अगर पूछे आपसे 2024 के लिए, तो आपके 2024 के लिए ऑफिशियल एंट्री करने वाली फिल्म कौन सी है, वो है रसगुल्ला, कौन सी 2018 everyone is the hero film है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आप पूछोगे सर ठीक बात है, सो ये फिल्म ऑफिशियल एंट्री की है, सो आप पूछोगे सर ये फिल्म जो है वो कौन सी भाषा, सो ये फिल्म जो है वो मलयालम भाषा की है। अगर आपसे पूछे सो ये फिल्म जो है कौन सी, सो ये फिल्म जो है सो मलयालम भाषा की, सो पूछूँ आपसे तो ये वाली भाषा से केरल, केरल राज्य की होगी आपके, तो मलयालम भाषा की फिल्म कौन सी है, एवरीवन is the hero, अठारह वाली फ़िल्म है मलयालम भाषा की। अब आप पूछोगे, सर ये ठीक बात है। अरे भाई, हरमनप्रीत सिंह अलग चीज़ है, हरमनप्रीत कौर अलग चीज़ है। डेली एक ही सवाल क्यों पूछता है रसगुल्ला? खोपड़ी फोड़ दूँगा तेरी मैं। डेली एक ही सवाल पूछता है, हरमनप्रीत कौर अलग है आपके, वो वो आपके क्रिकेट वाली है, हरमनप्रीत सिंह आपके हॉकी वाला है। एक सवाल डेली डेली कमेंट करे जा रहा है, समझ नहीं आ रही बात। गूगल पे सर्च कर लिया करो यार, इतना समझदार तो आप लोग हो ना। पूछे आपसे 2018 एवरीवन is the hero पूछूँ आपसे, मलयालम फ़िल्म है ये आपको छापना सो। पूछूँ आपसे यह फ़िल्म जो है किसके दोस्तों, किसके ऊपर आता है? ये यहाँ तो आगे लिख रहा हूँ ना, जगह नहीं है बोर्ड के अंदर छापना तो 2018 2018 everyone is the hero 2018 everyone is the hero छापना everyone is the hero film जो है वो दोस्तों आपके एवरीवन is the hero पूछे आपसे, फ़िल्म दोस्तों पूछूँ आपसे, यह दोस्तों फ़िल्म आपके मलयालम भाषा की है, पहला पॉइंट सो ये फ़िल्म किसकी है सो मलयालम सो भाषा की है आपके। सेकंड सो पूछूँ आपसे, पूछे सेकंड आपसे, यह दोस्तों फ़िल्म जो है वो किसके सो सो केरल केरल सो केरल में आई, केरल में केरल में 2018 में आई 2018 में आई भीषण जो बाढ़ थी ना, जो आई भीषण जो बाढ़ है उसके ऊपर फ़िल्म है, ठीक है। तो केरल में आपके 18 में जो फ्लड आया था, आपकी जो बाढ़ आई थी उसके ऊपर फ़िल्म बनाई थी 18 एवरीवन is the hero, ये आपको छापना है, ठीक है। अगर आप पूछो सर, अगर दोस्तों आप पूछोगे कि सर इस फ़िल्म के तो डायरेक्टर पूछेंगे सर, तो डायरेक्टर कौन है इस फ़िल्म के छापना, सो इस फ़िल्म के निदेशक पूछूँ आपसे वो कौन छापना, क्योंकि दोस्तों पहली ऑफिशियल एंट्री है चौबीस के अंदर, इसलिए आपको छापना है। मलयालम भाषा की फ़िल्म है, केरल में अट्ठारह में जो आई सो बाढ़ है उसके ऊपर ये फ़िल्म बनाई गई है। अगर सवाल पूछे आपसे कि इसके पूछूँ आपसे, इसके पूछे तो सब डायरेक्टर कौन छापना, सो वो है आपके एंथोनी छापना, सो एंथोनी जोसेफ जो है वो इसके आपके एंथोनी जोसेफ जो है वो डायरेक्टर है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। डायरेक्टर का नाम लिख दीजिए, एंथोनी जोसेफ जो है वो डायरेक्टर है, ये भी आपको ध्यान रखना है। फ़िल्म का नाम कौन सा है, 2018 एवरीवन is the flood, ये फ़िल्म का नाम है। अगर दोस्तों पूछूँ आपसे तो इसके डायरेक्टर कौन है आपके, एंथोनी जोसेफ डायरेक्टर है, ये भी आपको नाम ध्यान रखना है, ठीक है। फोटो आपके सामने 2018 एवरीवन is the hero, ये फ़िल्म का नाम दोस्तों आपके सामने है। फ्लड के ऊपर फ़िल्म है, सो बाढ़ के ऊपर फ़िल्म है, सो केरल की फ़िल्म छापना मलयालम फ़िल्म है, और एंथोनी जोसेफ जो है वो डायरेक्टर इस फ़िल्म के, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर दोस्तों पूछे आपसे, दोस्तों पूछूँ आपसे Oscar award, Oscar award 2023, Oscar award 2023 पूछूँ आपसे, पहली बात ये कौन से क्रम के, पहली बात दोस्तों ये कौन से क्रम के ऑस्कर अवार्ड है। सेकंड दोस्तों पूछूँ आपसे, पहली बात कौन से क्रम के हैं, सेकंड दोस्तों कितने दोस्तों कितना, सेकंड दोस्तों आपके भारत को, भारत को कितने ऑस्कर मिले, सो भारत को इसमें कितने ऑस्कर मिले हैं, दोनों सवाल आपके सामने छापने, ठीक है। अगर दोस्तों पूछे आपसे राष्ट्रीय फ़िल्म अवार्ड पूछूँ आपसे, नेशनल फ़िल्म अवार्ड पूछे आपसे, ये कौन से क्रम का छापना? नेशनल फ़िल्म अवार्ड जो है ये कौन से क्रम का है? फर्स्ट क्वेश्चन आपके। सेकंड दोस्तों पूछूँ आपसे, बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसको मिला है? थर्ड दोस्तों पूछे आपसे, बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसको मिला है? फोर्थ दोस्तों पूछे आपसे, एक्टर एक्ट्रेस और सो बेस्ट जो फीचर फ़िल्म है, बेस्ट जो फीचर फ़िल्म है, इसका अवार्ड किसको मिला है? ये चारों बातें आपको छापनी है। और तो बेस्ट पूछूँ आपसे तो बेस्ट जो पॉपुलर फ़िल्म है इसका अवार्ड किसको मिला है? और बेस्ट जो हिंदी फ़िल्म है इसका अवार्ड किसको मिला है? ये आपको छापना है, ठीक है। और दोस्तों पूछूँ आपसे, अगर रसगुल्ला पूछे आपसे तो पूछे आपसे आईफा अवार्ड, ठीक है। सो लिखिए आईफा अवार्ड पूछे आपसे, आईफा दोस्तों अवार्ड जो है बताओ, आईफा दोस्तों अवार्ड जो है इसके अंदर बेस्ट जो एक्टर है इसका अवार्ड किसको मिला और बेस्ट फ़िल्म का अवार्ड जो है ये किसको मिला है? और तो बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड जो है ये किसको मिला है? तीन क्वेश्चन आपके सामने आईफा अवार्ड के, ठीक है। अभी दोस्तों हाल ही पूछे आपसे, अभी दोस्तों हाल ही में दादा साहब फाल्के अवार्ड जो है अभी दोस्तों हाल ही में किसको प्राप्त हुआ है, ये भी आपको छापना है। दादा साहब फाल्के अवार्ड अभी हाल ही में किसको दिया गया ये भी आपको बताना है, ठीक है। सवाल दोस्तों आपके सामने, सो पहला सवाल, सो पहला सवाल ये है, ऑस्कर अवार्ड तेईस पूछूँ आपसे, अरे कौन से सो ऑस्कर अवार्ड तेईस तो पूछे आपसे कौन से, हाँ पिचानवे क्रम के, कौन से 95 नंबर के थे छापना। पूछे दोस्तों आपसे इसमें भारत के दो ऑस्कर अवार्ड कौन से आपसे, एक दोस्तों नाटू नाटू सॉन्ग हो गया आपके, सॉन्ग दोस्तों आपके सॉन्ग हो गया। फ़िल्म कौन सी है? फ़िल्म दोस्तों आर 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 हो गई है। लिखिए आपके सिंगर कौन थे? एम एम किरवानी साहब थे, ये भी नाम छापना, ठीक है। एम एम किरवानी साहब थे, ये भी नाम छाप लेना। सिंगर पूछूँ आपसे, एम एम किरवानी साहब के इस सॉन्ग के सिंगर है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नाटू नाटू सॉन्ग है, नोट कर लेना, ठीक है। पूछूँ आपसे तो सेकंड the elephant, the second पूछे the elephant whisper छापना, the elephant whisper जो है, the elephant whisper छापी सो ये आपके शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म छापना, शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म थी जिसको ऑस्कर अवार्ड मिलता है, ये भी आपको ध्यान है। शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री जो फ़िल्म है ऑस्कर अवार्ड प्राप्त हुआ है, एलिफेंट विस्पर्स इसका नाम है, ठीक है। तो नाटू नाटू सॉन्ग हो गया, एलिफेंट विस्पर्स हो गया, दो आपके ऑस्कर अवार्ड आपके सामने, ठीक है। पूछे आपसे नेशनल फ़िल्म अवार्ड पूछूँ आपसे, अरे सो नेशनल फ़िल्म अवार्ड पूछे आपसे कौन से क्रम के, 69 क्रम के छापेगा, ये है नेशनल फ़िल्म अवार्ड, कौन से 69 क्रम के अवार्ड है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पूछे आपसे सो कौन सा आपके बेस्ट एक्टर कौन आपके, अरे अल्लू अर्जुन, साकरो पुष्पा झुकेगा नहीं छापना, अल्लू अर्जुन जो है वो बेस्ट एक्टर हो गए, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पूछो दोस्तों आपसे बेस्ट एक्ट्रेस कौन सा, बेस्ट एक्ट्रेस आपके एक तो आलिया भट्ट दोस्तों और एक कृति सेनन है, दोनों को मिला है छापना, आलिया भट्ट कृति सेनन छापना, दोनों को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पूछो दोस्तों आपसे बेस्ट फीचर पूछे फ़िल्म दोस्तों कौन सी, रॉकेटरी, कौन सी, तो रॉकेटरी फ़िल्म छापना दोस्तों, रॉकेटरी जो फ़िल्म है आर माधवन की, उसे बेस्ट फीचर फ़िल्म का अवार्ड मिला, ये भी आपको छापना है, ठीक है। पूछे आपसे बेस्ट तो आपके बेस्ट तो आपकी जो पॉपुलर फ़िल्म पूछूँ आपसे, वो आर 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 कौन सी है? पॉपुलर फ़िल्म का अवार्ड किसको मिला है? आर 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 को मिला, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पूछो दोस्तों आपसे बेस्ट हिंदी फ़िल्म कौन सी है? सरदार उधम छापेगा, सरदार जो उद्यम है वो बेस्ट हिंदी फ़िल्म है। ये सारे नाम आपको ध्यान रखने हैं। नेशनल फ़िल्म अवार्ड सबसे तो महत्वपूर्ण अवार्ड है आपके सामने 69 नंबर का है। एक्टर अल्लू अर्जुन है आपके, एक्ट्रेस आलिया भट्ट कृति सेनन है, फीचर फ़िल्म रॉकेटरी है, पॉपुलर फ़िल्म आरआरआर है, हिंदी फ़िल्म सरदार उद्यम है। ये सारे नाम आपको ध्यान रखने हैं। ये है नेशनल फ़िल्म अवार्ड। तो अगर पूछे आपसे तो आईफा अवार्ड पूछो आपसे, तो पहली बात आईफा अवार्ड को होस्ट कहाँ किया गया, सो कहाँ इसका आयोजन हुआ है वो आपको छापना है, ठीक है। सेकंड दोस्तों पूछे आपसे बेस्ट एक्टर कौन था आपके? ऋतिक रोशन छापना, ऋतिक रोशन आपके बेस्ट एक्टर आपके। फ़िल्म कौन सा? वेदा विक्रम, सो विक्रम वेधा फ़िल्म थी, ये भी आपको छापना है, ठीक है। तो विक्रम वेधा फ़िल्म के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड जो है वो ऋतिक रोशन को मिला है, कौन सा? आईफा अवार्ड, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पूछो दोस्तों आपसे बेस्ट दोस्तों पूछा तो बेस्ट आपके फ़िल्म दोस्तों कौन सी आपके बेस्ट फ़िल्म कौन सी है? दृश्यम टू छापना, ये बेस्ट फ़िल्म, ठीक है। पूछो तो आपसे बेस्ट फ़िल्म कौन सी है? दृश्यम टू आपके बेस्ट फ़िल्म हो गई। हाँ तो लिखना यूएई जो है इसका होस्ट था छापना, यूएई जो है संयुक्त अरब अमीरात जो है वो इसका होस्ट था ना। एक्टर ऋतिक रोशन हो गया है, फ़िल्म आपके दृश्यम टू दोस्तों हो चुकी है। और एक्ट्रेस पूछो आलिया भट्ट छापना, आलिया भट्ट जो है वो बेस्ट एक्ट्रेस हो चुकी है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये सारे नाम आपके सामने, आपको केवल और केवल दोस्तों इसका होस्ट आपके कौन है, एक्टर कौन है, ये दोनों बातें छाप लेना। एक्टर ऋतिक रोशन है और होस्ट इसका यूएई है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पूछो दोस्तों आपसे अभी दोस्तों हाल ही में, अभी दोस्तों हाल ही में कहीं पर निगाहें कहीं पर निशाना, अरे याद करो अभी दोस्तों हाल ही में दादा साहब फाल्के अवार्ड से पूछो आपसे, अच्छा तिरपन फिफ्टी तिरपन में से क्रम का है पूछे आपसे तो 2021 के लिए था ये अवार्ड। और पूछो तो आपसे, पूछे तो साहब किसको मिला आपके, और दादा साहब फाल्के अवार्ड किसको मिला है बताओ सर। आपने ICC T twenty player Ben Stokes बताया, कब बताया मैंने यार? मैंने दोस्तों हमेशा ही क्या बताया, मैंने हमेशा ही आपको सूर्य कुमार यादव बताया है टी ट्वेंटी प्लेयर है ना। वैन स्टोक जो है वो सब आपके टेस्ट प्लेयर थे आपके, बाबर आजम आपके कौन से आपके, बाबर आजम वनडे प्लेयर है, हमेशा वही बताया है ना। पता नहीं आप कौन सी क्लास में पढ़ रहे हो या किससे पढ़ रहे हो मुझे नहीं पता। कुमार गौरव नाम मेरा है, फूल पत्ती वाली क्लास चल रही है, मैंने हमेशा वही लिखवाया है, ठीक है। देखिए वहीदा रहमान लिखिए, वहीदा, सो वहीदा रहमान जो है अभी दोस्तों हाल ही में इनको जो है 53 नंबर का दादा साहब फाल्के अवार्ड देने की घोषणा हुई है, अभी मिला नहीं है, घोषणा हुई है, वहीदा रहमान जी को मिलेगा, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। प्रतिवर्ष पूछूँ आपसे वर्ल्ड मैरीटाइम डे, सो पूछे आपसे, सो पूछूँ आपसे वर्ल्ड मैरीटाइम डे छापना, वर्ल्ड मैरीटाइम डे लिखिए, वर्ल्ड तो वर्ल्ड मैरीटाइम डे आपको इंग्लिश में ही याद करना है, ठीक है। आपको दोस्तों हिंदी याद नहीं करनी इसकी, आपको दोस्तों इसका इंग्लिश याद करना है, और वो कौन सा है, वर्ल्ड मैरीटाइम डे। अगर पूछूँ आपसे वर्ल्ड मैरीटाइम डे पूछूँ आपसे, तो पहले तो पहली बात आपके कब, आपके 28 सितंबर को सेलिब्रेट दोस्तों हो किया गया आपके 28 सितंबर छापना, सेलिब्रेट तो क्या है पूछो तो आपसे लिखना सो सितंबर, पूछो तो आपसे हर साल कब बनता है, हर साल सितंबर माह के, हर साल सितंबर माह के अंतिम गुरुवार को बनता है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। हर साल सितंबर माह के अंतिम गुरुवार को बनता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो पूछे आपसे world maritime day, date fix नहीं है आपके, ये फिक्स है, सितंबर माह का अंतिम गुरुवार बनेगा, ये फिक्स है ना, डेट फिक्स नहीं है। इस बार जो है वो डेट आपके 28 सितंबर आई है, इसलिए इस तारीख को हमने बना दिया, ठीक है। अब आप पूछोगे सर इस बार जो आपके बनाया गया है उसकी थीम क्या है, कोई पूछने वाला नहीं है, फिर भी सवाल हमारे सामने तो हम लिखते हैं। सो पूछे आपसे इस बार उसकी थीम क्या देना, इस बार उसकी थीम है MARPOL at 50 our commitment goes on. Theme क्या है, MARPOL at 50 our commitment goes on जो है वो इसकी थीम है। मार्पोल एट 50 our commitment आपके गोज ऑन छापना, लिख लीजिए। सो इसकी पूछूँ आपसे थीम क्या है, इसकी थीम है मार्पोल, मार्पोल छापना, MARPOL at 15 our commitment, our commitment is goes on, our commitment. अब आप पूछोगे सर कमिटमेंट है वो किसके लिए, our commitment is goes on पूछूँ आपसे, ये इसकी थीम है। अगर आपसे पूछे कि भाई साहब जो ये कमिटमेंट आपके लिखा हुआ है वो किसके लिए, सो एनवायरमेंट के लिए, सो पर्यावरण को ध्यान में, पर्यावरण को ध्यान में रख के, पर्यावरण को ध्यान में रख के, पर्यावरण को ध्यान में रख के समुद्र का विकास, ध्यान, पर्यावरण को ध्यान में रख के छापना, ध्यान में रखकर समुद्र का विकास करना जो है ये इसकी थीम है, ठीक है। समुद्र का विकास करना है, ये इसका उद्देश्य हो गया है। Our commitment goes on, so आपके हमारा जो कमिटमेंट है वो जारी है, हमें हमारा कमिटमेंट पूरा करना है, ये भी आपको, हाँ मैंने कहा ना कि आपको इंग्लिश वाला वर्ल्ड मैरीटाइम डे आपको याद करना है, हिंदी वाला याद नहीं करना है। फिर कह रहा हूं आपको वर्ल्ड मैरीटाइम डे याद करना है, हिंदी वाला याद नहीं करना है छापना। आंसर हो गया इसका 28 सितंबर, इसका ठीक आंसर है। आप पूछोगे सर हिंदी वाला क्यों दोस्तों याद नहीं करना, क्योंकि दोस्तों मैं लिख रहा हूं दोस्तों, क्योंकि दोस्तों पूछे आपसे, अगर तो पूछे आपसे वर्ल्ड ओशियन डे, अब इसकी हिंदी क्या होगी, वर्ल्ड ओशियन डे जो है सो इसकी हिंदी क्या होगी छाप बताओ, वर्ल्ड ओशियन डे जो है इसकी हिंदी क्या होने वाली है। और दोस्तों नेशनल आपके सो पूछे आपसे नेशनल मैरीटाइम डे जो है वो कब सेलिब्रेट करते हैं, दो सवाल आपके सामने। नेशनल मैरीटाइम डे पूछूं आपसे, राष्ट्रीय राष्ट्रीय पूछे आपसे, हिंदी मत याद करो ना, नेशनल मैरीटाइम डे कब सेलिब्रेट करते हैं, वर्ल्ड ओशियन डे कब सेलिब्रेट करते हैं, आपको इंग्लिश वाला याद करना है, ठीक है, हिंदी वाला नहीं करना। अगर हिंदी वाला करोगे तो गड़बड़ हो जाएगा मामला आपके। पूछे वर्ल्ड ओशियन डे पूछूँ आपसे, वर्ल्ड ओशियन डे छाप रखो, वर्ल्ड ओशियन डे जो है कब सेलिब्रेट होता है, ये 8 जून। कब होता है? 8 जून को होता है, इसलिए लिखवा रहा हूं। अगर आपको इसको हिंदी में लिखोगे ना तो हिंदी में भी आप, अगर आप इसको विश्व महासागर दिवस ठीक बात है, विश्व आप विश्व महासागर दिवस लिखोगे तो ठीक बात है, ठीक है, लेकिन दोस्तों आपने इसको विश्व समुद्र दिवस लिख दिया तो गलत हो गया, ठीक है। तो वर्ल्ड मैरीटाइम डे पूछे आपसे, सॉरी वर्ल्ड ओशन डे पूछे आपसे, 8 जून छापना, वर्ल्ड ओशन डे जो है वो 8 जून है, ठीक है, लिख लीजिए आपके वर्ल्ड ओशन डे 8 जून आपके। नेशनल मैरीटाइम डे पूछे आपसे, ये 5 अप्रैल, कौन सा है? 5 अप्रैल छापना, नेशनल मैरीटाइम डे है। आपको तीनों इंग्लिश वाले याद करने हैं। वर्ल्ड ओशन डे ये महत्वपूर्ण सवाल है, 8 जून इसका आंसर होगा आपके। नेशनल मैरीटाइम डे पूछूं आपसे, इसका आंसर 5 जून होने वाला है। दोनों डे आपको इंग्लिश में याद करना है, हिंदी में याद नहीं करना, ठीक है। अगर दोस्तों पूछे आपसे, तो अगर रसगुल्ला पूछूं आपसे तो सात सात सितंबर, सात सितंबर बताओ कौन सा डे आपके, 7 सितंबर, 14 सितंबर पूछूं आपसे कौन सा डे आपके, 7 सितंबर, 14 सितंबर सो आपके 27 सितंबर पूछे आपसे कौन सा डे छापना, 16 सितंबर जो है सो कौन सा डे छापी आपके, 7, 14, 27, 16, ये चार डे आपके सामने सो। बाकी दोस्तों पूछे आपसे 16 जनवरी पूछूं आपसे कौन सा डे छापना, 23 जनवरी पूछे आपसे कौन सा डे छापी सो, 16, 23 आपके, 26 दिसंबर पूछे आपसे कौन सा डे आपके, 26 दिसंबर छापना, 16 जनवरी, 23 जनवरी, 26 दिसंबर पूछे आपसे सो। इसके अलावा 23 आपके अगस्त पूछूं आपसे, 23 अगस्त कौन सा डे है, ये चार डे और लिख दिया मैंने आपके सामने। देखिए फर्स्ट दोस्तों पूछूं आपसे 7 सितंबर रसगुल्ला, अरे आपको आपके सो इंटरपोल की स्थापना, अंतरराष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस कौन सा है, अंतरराष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस जो है वो कब सो, ये सो पहली बार बनाया गया, सो पहली बार बनाया गया है। महत्वपूर्ण सवाल है, इंटरपोल की स्थापना के 100 वर्ष पूरे होते हैं, 7 सितंबर को पहली बार इंटरनेशनल पुलिस कोऑपरेशन डे बनाया गया, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे से पूछे आपसे 14 सितंबर सो हिंदी दिवस, विश्व हिंदी दिवस नहीं, हिंदी दिवस पूछूं आपसे 14 सितंबर, विश्व हिंदी दिवस पूछे आपसे 10 जनवरी, ठीक है। पूछूं आपसे 27 सितंबर छापना सो विश्व पर्यटन दिवस पूछे आपसे, वर्ल्ड टूरिज्म डे छापना 27 सितंबर, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पूछे आपसे 16 पूछूं आपसे तो विश्व ओजोन दिवस छापना, वर्ल्ड ओजोन डे जो है वो कब सेलिब्रेट होता है, 16 सितंबर, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पूछूं आपसे 16 जनवरी से पूछे आपसे, अरे स्टार्टअप डे पूछे आपसे, स्टार्टअप डे कब आपके? 16 जनवरी स्टार्टअप डे सबके पूछे आपसे, और पूछो आपसे 23 जनवरी छापना सो पराक्रम दिवस कब होता है? पराक्रम दिवस छापेगा 23 जनवरी को होता है। अरे किसका हैप्पी बर्थडे? सुभाष चंद्र बोस जी का हैप्पी बर्थडे आपके 26 दिसंबर छापना। वीर बाल दिवस कौन सा? वीर बाल दिवस तो पहली बार 22 में बनाया गया छापना, 26 दिसंबर आपका ठीक आंसर हो गया है। 23 अगस्त को क्या है बताओ? 23 अगस्त की तारीख कौन सी है? याद होगा आपको 23 अगस्त मैंने लिखाया हुआ है आपको। अभी दोस्तों हाल ही में सेलिब्रेट किया गया है 23 अगस्त जो है वो घोषित किया गया था कि 23 अगस्त की तारीख को ये डे बनाएंगे हम जो है, और क्यों बनाएंगे वो भी आपको छापना है, ठीक है। देखिए 7 सितंबर अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस है, 14 सितंबर हिंदी दिवस है, 27 सितंबर विश्व पर्यटन दिवस है, 16 सितंबर ओजोन डे है, 16 जनवरी स्टार्टअप डे, 23 जनवरी पराक्रम दिवस है, 26 दिसंबर वीर बाल दिवस है, और 23 अगस्त को कौन सा डे है? अरे 23 अगस्त दोस्तों अभी तो हुआ है यार राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस छाप रहा 23 अगस्त कौन सा है? राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस है आपके। अभी दोस्तों हाल ही में डिसाइड हुआ छापना। और सो याद करो चंद्रयान दोस्तों चंद्रयान थर्ड जो है इसका दोस्तों आपके सो चंद्रयान थर्ड सो आपके इसकी लैंडिंग होती है उस डेट को कौन सा देश, उस डेट को हमने नेशनल स्पेस डे आपके सेलिब्रेट किया है। और दोस्तों जहां लैंडिंग हुई इस पॉइंट को शिव शक्ति पॉइंट बोला गया था, ये भी आपको याद करना है, ठीक है। जहां लैंडिंग हुई उस पॉइंट को शिव शक्ति पॉइंट बोला गया है, और जिस डेट को लैंडिंग होती है उसे नेशनल स्पेस डे बनाएंगे, ये भी आपको छापना है। 23 अगस्त की तारीख आपको नोट करनी है, ठीक है। हाल ही में 13वां हिंद प्रशांत सेना प्रमुखों का सम्मेलन से पूछूं आपसे कहां दोस्तों होस्ट हुआ आपके? अभी दोस्तों हाल ही में इंडियन आपके सो आपके हिंद आपके छापना इंडो पैसिफिक आपके जो आर्मी है हिंद प्रशांत सेना प्रमुख, ठीक है, हिंद प्रशांत सेना प्रमुख जो है इनका दोस्तों अभी हाल ही में सम्मेलन हुआ है। तो पहली बात दोस्तों आपके कौन सा आपका तो तेरहवां सम्मेलन छापना, तो कौन से क्रम का तेरहवां सम्मेलन हो गया है पूछूं आपसे इसका दोस्तों होस्ट कौन सा, इसका दोस्तों होस्ट भारत हो गया छापना। कहां दोस्तों हुआ ये? सो सो नई दिल्ली, सो नई दिल्ली, सो नई दिल्ली के अंदर छापना हुआ ये। तो पहली बात तो हिंद प्रशांत सेना प्रमुख का सम्मेलन कौन सा तेरहवां सम्मेलन है पूछे आपसे, होस्ट कौन सा भारत होस्ट हो गया है। कहां दोस्तों होस्ट हुआ छापना? सो नई दिल्ली मानेकशॉ सेंटर जो है, मानेकशॉ सेंटर जो है यहां आयोजित हुआ, ये भी आपको छापना, ठीक है। तो नई दिल्ली के अंदर मानेकशॉ सेंटर जो है वहां दोस्तों आयोजन हुआ इसका, ये भी आपको छापना है। तो होस्ट कौन? भारत इसका होस्ट हो गया। अगर आपसे तो पूछे आपसे इसका दोस्तों को होस्ट कौन सा आपके सह मेजबानी कौन कर रहा है छापना, वो कर रहा है अमेरिका। कौन सा? अमेरिका जो है वो इसका को होस्ट है, ये भी आपको छापना है। भारत इसका होस्ट हो गया, मेजबान हो गया है, अमेरिका इसका को होस्ट हो गया। सो पूछे कहां? मानेकशॉ सेंटर दिल्ली के अंदर इसका आयोजन हुआ है आपके। और पूछो आपसे कौन सा तेरहवें क्रम का, ये भी आपको छापना है, ठीक है। आप पूछोगे सर जो ये आयोजन हुआ है उसमें दोस्तों कितने देश जो है उन्होंने भाग लिया है, पूछो आपसे को होस्ट इसका अमेरिका को होस्ट है, ठीक है, अमेरिका से को होस्ट हो गया इसका छापना। इसमें 30 देश तो आपके सो 30 देश जो है सो जो इंडियन ओशियन पैसिफिक ओशियन वाले देश हैं आपके 30 देश उन्होंने भाग लिया है, ये भी आपको छापना है, ठीक है।
आप पूछोगे सर ये जो आपके सम्मेलन हुआ है वो क्यों हुआ? आप पूछोगे सर तो सम्मेलन जो हुआ है उसका ऑब्जेक्ट आप क्या है, उसका दोस्तों उद्देश्य क्या है, उसका थीम क्या है, क्या उसका उद्देश्य क्या है, उसका थीम क्या सो छापी सो, उसका दोस्तों उद्देश्य क्या सो शांति स्थापित करना जो उद्देश्य छापना, शांति स्थापित करना उद्देश्य है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। शांति स्थापित करना उद्देश्य हो गया है, तीस देश ने भाग लिया है, को होस्ट अमेरिका हो गया है, होस्ट दोस्तों भारत हो गया इसका। कहाँ हुआ ये? नई दिल्ली के अंदर हुआ है, तेरहवें क्रम का है छापना। ऑप्शन नंबर पूछे आपसे सम्मेलन कहाँ हुआ छापेगा, भारत के अंदर हुआ है। ऑप्शन नंबर डी हमारा ठीक आंसर है, भारत इसका होस्ट है और जो आपके अमेरिका दोस्तों वो को होस्ट है। यहाँ दोस्तों आपको दिखाई देंगे हमारे जो आपके रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह आपको यहाँ पर दिखाई देने वाले हैं। अब लिखना आप जहर सवाल लिखिए, अब लिखिएगा आप, आपकी परीक्षा में सौ परसेंट, आपकी परीक्षा में सौ परसेंट आपसे सवाल पूछने वाला है, कोई ना कोई सवाल आपके एग्जाम में पक्का दोस्तों आपसे पूछेगा। लिखिए जी ट्वेंटी पूछूँ आपसे तो जी ट्वेंटी जो है आप बताओ इसका 2022 के अंदर होस्ट कौन है, 23 में इसका होस्ट कौन है और 24 में इसका होस्ट कौन छापना। जी ट्वेंटी का 22 में होस्ट कौन है, 23 में होस्ट कौन है और तो 24 में होस्ट कौन है, ये तीन सवाल आपके सामने, ठीक है। अब जी सेवन पूछूँ आपसे, जी सेवन जो है इसका 23 के अंदर होस्ट कौन है छापना, जी सेवन का 23 में होस्ट कौन है, ब्रिक्स जो है इसका 23 में दोस्तों होस्ट कौन छापना, सो आसियान जो है इसका 23 में होस्ट कौन सा है, 23 में इसका होस्ट कौन सा है, एससीओ जो है इसका 23 में होस्ट कौन सा है, ये भी आपको छापना है। G twenty, G seven, BRICS, ASEAN, so SCO जो है इनका होस्ट कौन कौन सा सो पूछो आपसे इंटरपोल जो है छापना, सो इंटरपोल का 23 के अंदर होस्ट कौन छापना, सो जो आपके क्वाड है इसका 23 के अंदर होस्ट कौन है, ये सारे सवाल आपके सामने रख दिए मैंने ना। इनमें से एग्जाम में आपसे निश्चित पूछने वाला सो इसके अलावा छापना, तो इसके अलावा पूछे आपसे कॉमनवेल्थ जो गेम्स छापना, सो कॉमनवेल्थ जो गेम्स है, कॉमनवेल्थ जो गेम्स है 22 में होस्ट कौन था, 26 में होस्ट कौन होगा, ये आपको छापना है, ठीक है। तो पूछो तो आपसे ओलंपिक, ओलंपिक पूछे, ओलंपिक जो है आपके छापना, ओलंपिक जो है इसका 22 में होस्ट आपसे, इसका तो आपके 22 में पूछे आपसे टोक्यो ओलंपिक आपसे, आपके अगला जो ओलंपिक 24 वाला 20 वाला होस्ट कौन था, 24 वाला होस्ट कौन होगा और जो 28 वाला होस्ट है वो कौन होने वाला, ये भी आपको छापना है, ठीक है। कॉमनवेल्थ गेम्स ओलंपिक से पूछे आपसे, पूछे तो फीफा, फीफा जो वर्ल्ड कप, तो फीफा जो वर्ल्ड कप छापना, फीफा वर्ल्ड कप जो 22 के अंदर आपसे हुआ है आपके, वो कहाँ कौन होस्ट था, 26 वाला होस्ट कौन होगा, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। देखिए आपके पहला सवाल से पूछे आपसे जी ट्वेंटी पूछूँ आपसे 22 का होस्ट कौन, इंडोनेशिया 22 का होस्ट, ठीक है, इंडोनेशिया छापना 22 का सवाल आपके। 23 वाला पूछे आपसे भारत 23 का होस्ट हो गया इसका, इंडोनेशिया 22 का होस्ट है, इस साल आपके भारत होस्ट हो गया सो, और अगली साल पूछूँ आपसे ब्राजील इसका होस्ट होने वाला है। सो इन तीनों को बोलते हैं, सो इन तीनों को बोलते हैं ट्राइका, क्या बोलते हैं, इन तीनों को बोलते हैं ट्रॉइका, ये भी आपको छापना है, ठीक है। तो 22 का होस्ट इंडोनेशिया, 23 का होस्ट इंडिया, 24 का होस्ट आपके ब्राजील, ये आपको छापना है, ठीक है। पूछो दोस्तों आपसे जी सेवन का 23 में होस्ट कौन आपके जापान हिरोशिमा होस्ट है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। ब्रिक्स पूछूँ आपसे तेईस में होस्ट कौन सा, साउथ अफ्रीका जो है वो इसका होस्ट हो गया तेईस में, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पूछा था आसन पूछो आपसे association of South East Asian nation छापना, इसका दोस्तों होस्ट कौन आपके इंडोनेशिया जो है ये इसका होस्ट हो गया छापना। इंडोनेशिया आपके सो जकार्ता आपके इसका होस्ट है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एससीओ पूछे आपसे होस्ट कौन, भारत दोस्तों इस साल इसका होस्ट है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। भारत होस्ट हो गया। पूछे आपसे इंटरपोल का होस्ट हो, इंटरपोल इंटरपोल का होस्ट दिल्ली हो गया। सो नब्बेवीं जो बैठक है इसकी वो दिल्ली के अंदर हुई है छापना। क्वाड तेईस पूछूँ आपसे, जापान, जापान जो है वो क्वाड तेईस का हो, सॉरी पूछो तो आपसे जापान छापना, तो जापान जो है वो क्वाड तेईस का होस्ट हो गया, ये भी आपको छापना है, ठीक है। पूछूँ आपसे कॉमनवेल्थ गेम्स बाईस वाला छापना, बर्मिंघम, सो बर्मिंघम जो है, सो बर्मिंघम छापना, तो बर्मिंघम जो इंग्लैंड है वो कॉमनवेल्थ गेम्स आपके बाईस हो गया। सो अगला पूछूँ आपसे, अगला कहाँ सो, अगला सो, अगला सो आपके ऑस्ट्रेलिया छापना, ऑस्ट्रेलिया में अगला होने वाला, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इस साल बर्मिंघम में हुआ है, अगली जो चार साल बाद होगा वो ऑस्ट्रेलिया के अंदर होने वाला, ये भी आपको छापना है। छब्बीस में ऑस्ट्रेलिया इसका होस्ट हो गया, ठीक है। पूछूं तो आपसे ओलंपिक पूछूं आपसे, बीस वाला कहाँ, टोक्यो, सो बीस वाला टोक्यो में हो गया आपके, चौबीस वाला सो पेरिस के अंदर होने वाला है, और जो अट्ठाईस वाला है वो लॉस एंजल्स में होगा, ये भी आपको छापना है, ठीक है। बीस वाला टोक्यो के अंदर है, चौबीस वाला पेरिस के अंदर, अट्ठाईस वाला लॉस एंजल्स में, ठीक है। पूछो तो आपसे फीफा वर्ल्ड कप पूछे आपसे, फीफा वर्ल्ड कप मेल जो है छापना, फीफा तो वर्ल्ड कप मेल छापना, बाईस वाला जो है कहाँ सो, बाईस वाला कतर के अंदर हुआ सो, और छब्बीस वाला जो है वो कहाँ पर सो, अमेरिका मैक्सिको कनाडा के अंदर होने वाला, ये भी आपको छापना है, ठीक है। छब्बीस वाला कहाँ, अमेरिका मैक्सिको कनाडा जो सो नॉर्थ अमेरिका में होगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। ये सारे आपको नोट कर लेने, ठीक है, सारे नोट कर लेना। जी ट्वेंटी बाईस वाला इंडोनेशिया, तेईस वाला इंडिया, चौबीस वाला ब्राजील में, इंटरपोल इंडिया के अंदर, क्वाड आपके जापान के अंदर आपके, और जी सेवन आपके जापान में, ब्रिक्स आपके साउथ अफ्रीका के अंदर, आसियान इंडोनेशिया के अंदर, एससीओ पूछूँ आपसे इंडिया के अंदर आपके, कॉमनवेल्थ बाईस बर्मिंघम, छब्बीस वाला ऑस्ट्रेलिया, ओलंपिक बीस टोक्यो, चौबीस में पेरिस, अट्ठाईस में लॉस एंजल्स, फीफा आपके बाईस में कतर, छब्बीस में अमेरिका, मैक्सिको, कनाडा, ये तीनों पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है। और दोस्तों आईसीसी वर्ल्ड कप पूछे आपसे सामना, आईसीसी जो वर्ल्ड कप छापना, आईसीसी जो वर्ल्ड कप है छापना, आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 जो है उसका होस्ट कौन सो, उसका होस्ट भारत है। ये सारे होस्ट मैंने लिखा दिए आपको, ये सारे मेजबान थे जो आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट सवाल आपके सामने, नेक्स्ट सवाल कौन सा है, जेपी मॉर्गन भारत के सरकारी बॉन्ड को अपने इंडेक्स इमर्जिंग मार्केट सूचकांक, इंडेक्स इमर्जिंग मार्केट जो सूचकांक है उसमें कब शामिल करेगा। सो सवाल यह है कि कब शामिल करेगा छापना। सवाल सो इंडेक्स पूछूँ आपसे, इंडेक्स इमर्जिंग कौन सा, इंडेक्स इमर्जिंग, नाम देखो इंडेक्स इमर्जिंग मार्केट सूचकांक। अगर पूछूँ आपसे तो इसमें कौन से देश शामिल होंगे, सोच के बताओ, नाम देखिएगा, नाम देखिए, इंडेक्स इमर्जिंग मार्केट दोस्तों जो आपके सूचकांक है, मैंने सवाल पूछा है आपसे कि इसके अंदर जो है वो कौन से मार्केट, कौन से देश जो है वो शामिल होने वाले हैं, ये आपको छापना है। नाम में लिखा हुआ है, नाम में लिखा हुआ है कौन से देश शामिल इसमें होंगे, ठीक है। नाम बताओ आपके कौन से देश शामिल इसके अंदर होने वाले हैं। इंडेक्स इमर्जिंग मार्केट सूचकांक आप तो पहली बात, पहली बात पूछूँ आपसे, इसको जारी सो पूछे, इसको जारी सो करने वाला कौन सा वो है जेपी मॉर्गन। कौन? जेपी मॉर्गन छापना। तो जेपी जो मॉर्गन है आपके जारी करने वाली संस्था, ये आपको छापना है, ठीक है। तो पूछे आपसे इंडेक्स इमर्जिंग मार्केट जो इंडेक्स है उसको जारी करने वाला कौन आपके, वो जेपी मॉर्गन साहब है, ये आपको छापना है, ठीक है। अब आप पूछोगे सर जारी करने वाला आपके तो जेपी मॉर्गन, तो पूछो तो आपसे, देखो यार इमर्जिंग मार्केट हो, विकासशील देश हो, इमर्जिंग आगे बढ़ते हुए मार्केट कौन से, विकासशील देश, भारत है, सो चीन है आपके, सो और ब्राजील है, साउथ अफ्रीका है, ये सब सो इमर्जिंग मार्केट आपके। इमर्जिंग मतलब उदय होते हुए मार्केट आप सो, मतलब आगे बढ़ते हुए जो मार्केट है उसे बोलते हैं सो। इसमें दोस्तों इसमें विकासशील देश जो है, सो विकासशील देश आप जो विकासशील देश है, सो उभरते हुए जो मार्केट है, उभरते हुए जो मार्केट है, उभरती हुई जो आपके अर्थव्यवस्था है वो इसमें शामिल होती है। इसके नाम में लिखा हुआ है इमर्जिंग मार्केट इंडेक्स, उभरती हुई जो अर्थव्यवस्था है वो शामिल होने वाले हैं। तो डेवलपिंग जो कंट्री शामिल होंगे, भारत है आपके, और आपके बहुत सारे, ब्राजील है, साउथ अफ्रीका है, बहुत सारे देश हैं आपके, तो सो इमर्जिंग मार्केट, ठीक है। अब आप पूछोगे सर ठीक बात है, भारत विकासशील देश है, जब मैं पैदा हुआ तब भी विकासशील था, अब भी विकासशील है, जब मरूँगा तब भी विकासशील होगा आपके, जब मेरा बच्चा आपको पढ़ाएगा ना करंट अफेयर्स तब भी विकासशील रहने वाला है। हम दोस्तों विकासशील ही है ना, हम जनसंख्या बढ़ा रहे हैं अपनी, विकासशील है, ठीक है। अब देखिए उदय होते हुए मार्केट, उभरते हुए मार्केट, आपके जो इमर्जिंग मार्केट है वो इसमें शामिल होने वाले। जारी करने वाला पूछो आपसे, जेपी मॉर्गन जो है वो जारी करने वाली संस्था, ये आपको छापना है। इसमें दोस्तों पूछो आपसे, तो इसमें पूछे आपसे, इसमें दोस्तों छापना सो, इसमें जून 2024 इसमें आपके सो, इसमें जून 2024 से सो, 24 से इसमें शामिल दोस्तों होने वाला छाप दोस्तों, इसमें शामिल हो जाएगा कि आपके जो भारत, जो भारत के जो सरकारी बॉन्ड छाप जो, जो गवर्नमेंट बॉन्ड है आपके, जो भारत के जो सरकारी बॉन्ड है, सरकारी बॉन्ड जो है भारत के, वो इसमें शामिल होने वाले हैं। कब से आपके, ये कब शामिल होंगे छापना, जून 2024 शामिल होंगे, ये भी आपको छापना है, ठीक है। तो इस इंडेक्स के अंदर आपके, इस इंडेक्स में सो भारत के गवर्नमेंट जो बॉन्ड है वो शामिल हो जाएंगे। कब से आपके 2024 शामिल होने वाले, ये भी आपको छापना है, ठीक है। भारत के जो गवर्नमेंट बॉन्ड है वो, भारत के जो गवर्नमेंट बॉन्ड है वो शामिल, अरे आपके बच्चों को गलती से है ना, हाँ sorry sorry my dear rasgulla, आपके जो बच्चे होंगे उनको मेरा बच्चा पढ़ाएगा, मेरा ये कहने का मतलब है ना। आप क्यों पढ़ोगे करंट अफेयर्स, आपका तो करंट अफेयर्स इतिहास बनने वाला है दोस्तों, आपके बच्चों को पढ़ाएंगे है ना मेरा बच्चा, ठीक है। जून 2024 से शामिल आपके सरकारी बॉन्ड शामिल होने वाले, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आप पूछोगे सर इससे दोस्तों आपके क्या दोस्तों फायदा था, देखिए दोस्तों इससे दोस्तों हमारा सरकारी सौ बॉन्ड शामिल होंगे इस 320 320 छापना बिलियन 320 बिलियन डॉलर जो है, इतने का फ़ायदा सो इतने का दोस्तों मार्केट हमारा है जो शामिल होने वाला है, इससे हमारी रेपो बढ़ने वाली इस समय रेपो बढ़ेगी आपके, सरकारी जो बॉन्ड है इनकी वैल्यू बढ़ने वाली है, इससे आपके छापेगा। 2024 से ऑप्शन नंबर बी आपके ठीक आंसर होगा, ये शामिल होंगे ऑप्शन नंबर बी आपके ठीक आंसर है, ठीक है। सर खुशखबरी कब दोगे? जब आप दोगे ना तब मैं दूँगा ना। हाँ अगर मेरा बच्चा पहले हो गया सोच लीजिए, और आपके बच्चे बाद में हुए तो कैसे भाई साहब समस्या हो जाएगी ना? जब आप दोगे तब मैं दूँगा ना, आस पास देंगे, ठीक है, तैयार रहना ना। आप भी तैयारी करो ढंग से, पढ़ाई करो, पढ़ाई करो ना, पढ़ाई करो, तैयारी का मतलब पढ़ाई करना है, ठीक है, और कुछ नहीं है ना <laughs> मतलब, ठीक है। लिखना, अरे 126 रैंक किसमें बताओ आपके, 126 रैंक कौन सी में है, 127 रैंक कौन सी के अंदर आपके, पूछो आपसे 38 पूछे आपसे 38 38 रैंक कौन से में छापना, और पूछो आपसे 38, 126, 126, 127 आपके, इसके अलावा 161 छापना, 161 आपके फोर्थ रैंक किसके अंदर है, फोर्थ रैंक किसके अंदर छापना हमारी, ये छह रैंक आपके सामने है, या सो याद करो। 126 पूछूँ आपसे पीस इंडेक्स <laughs> जो आपके शांति सूचकांक है उसमें 126, ठीक है, पीस इंडेक्स में 126, ठीक है। पूछूँ आपसे 126 आपके हैप्पीनेस इंडेक्स जो है, हैप्पीनेस इंडेक्स छापना, इसमें भी 126 आपके हैप्पीनेस में, खुशहाली में 126, पीस में 126, ठीक है। पूछे आपसे 127 छापना, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स कौन सा है, ग्लोबल जेंडर जो गैप इंडेक्स है इसमें दोस्तों रैंक कौन सी है, 127 इसमें रैंक है हमारी, ठीक है। पूछो दोस्तों आपसे 38 छापना, लॉजिस्टिक आपके लॉजिस्टिक जो परफॉर्मेंस इंडेक्स है इसमें दोस्तों 38 रैंक है हमारी। पूछे आपसे इसको जारी करने वाली संस्था कौन सी है, विश्व बैंक संस्था, ये भी आपको छापना है, ठीक है। 161 पूछूँ आपसे, लिखना प्रेस फ्रीडम कौन सी है, प्रेस फ्रीडम जो इंडेक्स है उसमें हमारी रैंक कौन सी है, 161 छापना सो। और फोर्थ पूछूँ आपसे ग्लोबल जो फायर पावर इंडेक्स है, ग्लोबल फायर पावर जो इंडेक्स है उसमें हमारी रैंक फोर्थ है। अगर आपसे, अगर दोस्तों आपसे पूछ ले कि भाई साहब सो, अगर आपसे पूछे कि ऊर्जा, ऊर्जा संक्रमण जो सूचकांक है उसमें हमारी रैंक जो है वो कौन सी है आपके सो, इसको जारी करने वाली संस्था कौन सी है आपके, और इसमें हमारी जो रैंक है वो कौन सी है, ये आपको छापना है। बताइए ऊर्जा एनर्जी ट्रांसमिशन जो इंडेक्स है उसमें जारी करने वाली संस्था कौन सी है और उसमें रैंक कौन सी है, ये आपको छापना है। छापिए। ऊर्जा संक्रमण जो सूचकांक है इसको जारी करने वाली संस्था कौन सी है और इसमें रैंक कौन सी है। बिल्कुल रैंक तो हो गई इसमें हमारी 67, ठीक बात है, ठीक है, रैंक तो हो गई है 67। सवाल पूछा है आपसे जारी करने वाली संस्था कौन सी है, बताइए आपके। अरे जारी करने वाली संस्था कौन सी है बताओ।
67 रैंक हो गई हमारी। मैंने मान ली बात, मैंने मान ली ये रैंक है। सवाल ये है कि इसको जारी करने वाली संस्था कौन सी है? एक का भी आंसर नहीं है, केवल 67 67 मान ली बात, मान ली तुम्हारी बात। बताओ जारी करने वाली संस्था कौन सी है? सर मैं खुद बच्चा हूं अभी, हाँ दिल तो बच्चा है ना। हाँ बताओ कौन सी आपके एफ ए ओ, गलत बात क्या कर रहे हो यार, इसको जारी करने वाली संस्था नहीं आपको याद है? कैसी बात कर रहे हो इतनी बार? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, खुशी ने ठीक बताया, ठीक है, खुशी खुश हो जा, लिखना वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है वो जारी करने वाली संस्था हो गई, ठीक है। आगे बढ़िएगा, हाल ही में प्ले स्टोर का भारतीय वर्जन इंडस ऐप स्टोर जो है लॉन्च किया आपके। अभी दोस्तों हाल ही में छापना, अभी दोस्तों हाल ही में इंडस आपके, इंडस आपके ऐप स्टोर जो है वो लॉन्च हुआ है। पहली से पहली बात आपसे पूछा सर, पहली बात इसको लॉन्च करने वाला कौन सा, इसको सो लॉन्च करने वाला लॉन्चर कौन है छापना। पहली बात तो इसका लॉन्चर सब पूछा है। सेकंड सो सेकंड सो पूछूं आपसे, सो सेकंड सो कितनी सो कितनी भाषाओं में लॉन्च हो छापना, कितनी भाषा में लॉन्च हुआ है, लॉन्च करने वाला लॉन्चर कौन हो गया इसका, फर्स्ट आपके। सेकंड लॉन्च आपके कितनी भाषाओं में लॉन्च हुआ आपके। थर्ड दोस्तों क्यों लॉन्च हुआ है, थर्ड आपके क्यों लॉन्च हुआ है, ये तीन क्वेश्चन आपके सामने। फर्स्ट पूछूं आपसे, इसको लॉन्च करने वाला सो इसको लॉन्च करने वाला है फोन पे, क्या है, फोन पे इसको लॉन्च करने वाला है। नाम इसका क्या है, इंडस ऐप स्टोर इसका नाम है, फोन पे ने लॉन्च किया आपके, ये भी आपको छापना है, ठीक है। आप पूछोगे सर इसको पूछो तो आपसे, इसको दोस्तों कितनी सो कितनी लैंग्वेज के अंदर इसको लॉन्च किया छापना, इसको तो 12 आपके स्थानीय जो भाषाएं उसमें भी लॉन्च हुआ, ये भी आपको छापना, ठीक है। अब सवाल दोस्तों ये है कि इसको क्यों दोस्तों लॉन्च किया, तो लिखिए सर, इसको पूछे आपसे, इसको पूछूं आपसे इंडस दोस्तों ऐप स्टोर जो है इसको क्यों लॉन्च किया, लिखना प्ले स्टोर जो है, प्ले स्टोर की जो मोनोपोली है, प्ले स्टोर की जो मोनोपोली है इसको समाप्त करने के लिए छापना ये लॉन्च हुआ है, ठीक है। प्ले स्टोर की मोनोपोली को समाप्त करने के लिए लॉन्च हुआ, ये भी आपको छापना है। आप पूछोगे सर जो प्ले स्टोर है आपको पूछना है, अरे किसका, तो ये इसका ये रसगुल्ला गूगल है, ये किसका है, तो गूगल का है, तो गूगल की जो मोनोपोली आप दोस्तों वर्तमान से इसका यूज करते हो प्ले स्टोर, ठीक है। आप दोस्तों आपका मोबाइल सैमसंग का है, देखना आपका मोबाइल सैमसंग का है, फिर भी दोस्तों आप सैमसंग स्टोर यूज नहीं करते, आप क्या करते हो, आप प्ले स्टोर करते हो गूगल वाला। इसने सो मोनोपोली कर लिया ना, क्योंकि दोस्तों अधिकांश दोस्तों ऐप जो है वो इसके ऊपर लिस्टेड है, अधिकांश ऐप आपको इसी के ऊपर मिलेंगे, तो आप इसी का यूज करोगे आपके। तो दोस्तों प्ले स्टोर की जो मोनोपोली हो, जो इसका एकाधिकार है उसको एंड करने के लिए छापना, समाप्त करने के लिए गूगल ने तो अभी दोस्तों हाल ही में फोन पे ने इंडस ऐप स्टोर लॉन्च की, आपको छापना। सो गूगल दोस्तों इसका प्ले स्टोर है, इसकी मोनोपोली सो वर्तमान में, क्योंकि दोस्तों अधिकांश जो आपके ऐप है वो इसके ऊपर है। अब आप पूछोगे सर फिर ये इसकी मोनोपोली कैसे समाप्त करेगा, तो दोस्तों इसने कहा है कि अगले एक साल के लिए जो है जो भी ऐप लिस्टेड इसमें होना चाहे वो हो जाए, कोई पैसा नहीं लगने वाला। छापना लिखना एक साल के लिए, एक साल के लिए, एक साल के लिए छापना, एक साल के लिए सो ऐप सो जो भी दोस्तों ऐप इसमें लिस्टेड होना चाहती है आपके, वो फ्री होगी एकदम, है ना, वो निःशुल्क होने वाली है। जो भी ऐप चाहे लिस्टेड होना आपके, यहाँ दोस्तों पैसा लगता है, यहाँ पैसा लगता है, यहाँ बोला है जो भी ऐप चाहे स्टोर होना वो लिस्टेड हो जाएगी आपके, इसके अंदर फ्री स्टोर हो जाएगी छापना। ऐप जो है सो आपके वो चाहती है लिस्टेड होना, हो जाए एक साल के अंदर फ्री है इसके अंदर लिस्टेड होना। ऑप्शन नंबर सी ठीक आंसर है, फोन पे आपका ठीक आंसर है। अगर दोस्तों पूछूँ आपसे, देखो इंडस ऐप स्टोर लॉन्च हो चुका है, पब्लिश your app today, ये फोटो आपके सामने पब्लिश दोस्तों हो चुका है ये वाला ऐप। अगर पूछूँ आपसे लॉन्च करने दोस्तों, लॉन्च करने वाला कौन था, फोन पे जो है ये लॉन्च करने वाला है। अगर पूछूँ आपसे फोन पे पूछूँ आपसे, फोन पे तो पूछूँ आपसे इसकी जो स्थापना, इसकी जो स्थापना है वो कब होती है, तो पंद्रह में इसकी स्थापना होती है छापना, पंद्रह में इसकी स्थापना होती है। सेकंड दोस्तों पूछूँ आपसे कि इसकी स्थापना करने वाले से कौन, आपके समीर जी जो हैं वो स्थापना करने वाले, ये भी आपको छापना, ठीक है। समीर जी ने स्थापना की, पंद्रह में स्थापना की है ना। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, हाल ही में इंडिया स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव तेईस पूछूँ आपसे कहां दोस्तों आयोजित हुआ आपके इंडिया स्मार्ट सिटी छापना, इंडिया स्मार्ट सिटी पूछे आपसे, इंडिया स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव, ठीक है, इंडिया स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव से पूछे आपसे, कॉन्क्लेव जो है सो पहला पॉइंट आपसे, पहला पॉइंट आपसे इसका दोस्तों इस बार होस्ट कौन छाप रहे हो, इसका दोस्तों होस्ट है इंदौर, कौन है, इंदौर मध्य प्रदेश जो है वो इसका होस्ट हो गया है, ये आपको छापना है, ठीक है। तो इंडिया स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव छापना कब दोस्तों आपके, इसका होस्ट इंदौर हो गया। पूछो दोस्तों आपसे इसमें, इसमें दोस्तों सौ स्मार्ट सिटी जो है हमारी, जो हमारी सौ स्मार्ट शहर है वो इसमें शामिल हुए, ये भी आपको छापना है, ठीक है। तो पहला पॉइंट आपके कौन इसका होस्ट हो गया, इंदौर इसका होस्ट हो गया, ठीक है। पहला पॉइंट आपके इंडिया स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव जो है इसका होस्ट दोस्तों इंदौर हो गया, मध्य प्रदेश। पूछूं आपसे इसमें कौन आपके, इसमें जो सौ स्मार्ट सिटी हमारी वो इसमें शामिल होने वाली है, ठीक है। आप ये पूछोगे सर आप सो मालाबार, सो मालाबार रसगुल्ला, मालाबार जो है वो जापान, मालाबार ऑस्ट्रेलिया के अंदर ना, मालाबार का होस्ट इस बार ऑस्ट्रेलिया है, पहली बार होस्ट है मालाबार का ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। आप पूछोगे सर सौ स्मार्ट सिटी इसमें तो शामिल होने वाली है, इंदौर दोस्तों इसका होस्ट हो गया छापना। अगर आप पूछोगे सर इसको, इसका दोस्तों पूछे आपसे इसका जो आयोजन है आपके वो किसने करवाया छापना, वो आप करवाने वाला कौन आपके, महुआ कराने वाला छापना, ministry of housing and urban affairs, और इसको बोलते हैं आवासीय, इसको बोलते हैं आवासीय और शहरी मामलात, आवासीय और शहरी मामलात मंत्रालय बोलते हैं, ministry of housing and urban affairs इसका नाम है। महुआ सो कराने वाला, इसको महुआ कराने वाला इंदौर में कराया है। सौ स्मार्ट शहर जो है सो आपके उनको इसमें शामिल किया गया है। अगर आप पूछोगे कि सर, आप पूछो सो आपके, आप पूछोगे सर इस बार सो आपके, इस बार से पूछे आपसे, इस बार दोस्तों इसके अंदर फर्स्ट आपके जो फर्स्ट जो अवार्ड था दोस्तों इसके तो अंदर आपके फर्स्ट दोस्तों अवार्ड जो है वो सिटी के रूप में, सिटी के रूप में किसको मिला छापना? तो सिटी के रूप में आपके इंदौर को मिला है। सो पहली बात तो सिटी के रूप में इंदौर को मिला आपके। और सेकंड तो पूछे आपसे स्टेट, आपसे स्टेट के रूप में किसको मिला छापना? मध्य प्रदेश को स्टेट के रूप में मिला, ये भी आपको छापना है। पूछे आपसे फ़र्स्ट अवार्ड टॉप पूछो तो टॉप आपके टॉप सिटी कौन सा इंदौर हो गया है। टॉप पूछे आपसे टॉप स्टेट कौन सा मध्य प्रदेश। अरे बउआ नहीं मऊआ, बउआ नहीं मऊआ, मोनोपोली मतलब सो एक का अधिकार, मोनोपोली मतलब एक का अधिकार होता है, उसको बोलते हैं एक अधिकार, ठीक है। मैंने कहा आपसे फ़र्स्ट अवार्ड कौन सा है, first award city award Indore को मिला है। सो आपके फ़र्स्ट आपके स्टेट का अवार्ड मध्य प्रदेश को मिला, दोनों नाम छापने, ठीक है। पहला स्थान इंदौर का है, पहला स्थान राज्य के अंदर मध्य प्रदेश का है, इनको अवार्ड मिला है। ऑप्शन नंबर बी छापना इंदौर दोस्तों यहाँ पर आपके स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव जो है इसका आयोजन हुआ है। और दोस्तों पूछूँ दोस्तों आपसे ये सो कौन से क्रम का छापना, ये तो आपके ये फोर्थ क्रम का है, ये भी आपको छापना है। सो फोर्थ क्रम के अवार्ड मिले हैं, पहला अवार्ड इंदौर को और फ़र्स्ट आपके सिटी जो है वो मध्य प्रदेश, ये भी आपको छापना है, ठीक है। India smart city conclave Indore Madhya Pradesh में हुआ है, छब्बीस सत्ताईस तारीख को इसका तो आयोजन हुआ है। इसमें सौ स्मार्ट सिटी शामिल इसके अंदर हुई है आपके, और सो कराने वाला सो महुआ जो है वो कराने वाला है ministry of housing and urban affairs जो है वो कराने वाला, ये आपको छापना है, ठीक है। आपने देखिए अगर सो पूछे आपसे, अरे भाई क्वाड जो है सो क्वाड जो है जापान, क्वाड जो है वो जापान में हुआ है, और सो मालाबार जो है वो ऑस्ट्रेलिया में हुआ है, मालाबार जो है वो ऑस्ट्रेलिया में हुआ है, ये दोनों एकदम ठीक बात है, ठीक है। क्वाड जापान में हुआ है, मालाबार ऑस्ट्रेलिया में हुआ है, दोनों ठीक बात है एकदम, है ना। क्या कर रहे हो तुम लोग यार, क्वाड जापान में हुआ है, मालाबार ऑस्ट्रेलिया में हुआ है, दोनों एकदम ठीक बात है, ठीक है। आगे देखिए तो आपके, अब देखना पूछूँ आपसे, रसगुल्ला पूछे आपसे, बताओ स्वच्छ वायु पूछे आपसे, स्वच्छ तो आपके स्वच्छ वायु जो आपकी रिपोर्ट आई सो इसमें पूछूँ आपसे, इसमें आपके 10 लाख प्लस में पहला शहर कौन सा, 10 लाख प्लस में टॉप किसने किया आपके, सेकंड दोस्तों आपके तीन से दस लाख में टॉप कौन छापना, इसमें टॉप कौन है आपके, ये दोनों सवाल छापना आप जो है। दस लाख प्लस में टॉप कौन है, तीन से दस लाख पॉपुलेशन में टॉप कौन होने वाला है स्वच्छ वायु के अंदर, ये आपको छापना है, ठीक है। सेकंड दोस्तों पूछे आपसे, रसगुल्ला से पूछो आपसे, स्वच्छ वायु से आपके हो गया। सेकंड आपके प्रवासी छापना, प्रवासी भारतीय सम्मेलन जो है ये कहाँ हुआ, ठीक है, प्रवासी भारतीय सम्मेलन जो है इसका दोस्तों आयोजन कहाँ पर हुआ है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। थर्ड दोस्तों पूछूँ आपसे, थर्ड रसगुल्ला पूछे आपसे, प्रवासी भारतीय सम्मेलन कहाँ दोस्तों आयोजित हुआ, ये आपको छापना। थर्ड दोस्तों छापना, थर्ड आपके सो ग्रीन, सो ग्रीन बॉन्ड जो है, ग्रीन बॉन्ड को जारी करने वाले आपके नगर निगम कौन कौन से छापना, ग्रीन बॉन्ड को जारी करने वाला नगर निगम कौन सा, ये भी आपको छापना है, ग्रीन बॉन्ड को जारी करने वाला नगर निगम, ठीक है। फोर दोस्तों आपके भारत की पहली, भारत की पहली स्मार्ट सिटी जो है वो कौन सी है दोस्तों, भारत की सौवीं स्मार्ट सिटी कौन सी है। अभी मैंने कहा ना सौ शहर शामिल है इसके अंदर, पहली कौन सी है, सौवीं कौन सी है, ये आपको छापना है, ठीक है। पहला पॉइंट पूछूँ आपसे, पहला सो पहला पॉइंट स्वच्छ वायु पूछे आपसे, इसमें टॉप पर आपके टॉप से आपके इंदौर आपके 10 लाख प्लस में इंदौर टॉप पर आपके 3 से 10 लाख पूछूँ आपसे, इसमें कौन टॉप पर छापना, इंदौर, आगरा, ठाणे लिख लो आपके, पहला इंदौर है, सेकंड दोस्तों आगरा है, थर्ड थाने है, लिख लीजिए, थर्ड थाने है। अब बताओ मुझे आप लोग जो है, पहला इंदौर, आगरा, थाने आपके दस लाख प्लस में हो गया, ठीक है। तीन से दस लाख पूछूं आपसे कौन आपके, अमरावती, सो अमरावती सर, सो अमरावती छापना, अमरावती कहां पर बताओ, सो अमरावती जो है वो कहां पर है छापिए आपके, अमरावती तीन से दस लाख के अंदर टॉप पर है, पर, पर आपको यह बताना है कि अमरावती जो है वो कहां पर है, ये आपको छापना है, ठीक है। प्रवासी भारतीय पूछे आपसे, प्रवासी भारतीय सम्मेलन जो है कहां दोस्तों हुआ, सो ये हुआ इंदौर, कहां हुआ, इंदौर में हुआ है, ये भी छापना। प्रवासी भारतीय सम्मेलन आपके सत्रहवां नंबर का था, इंदौर के अंदर हुआ, ये आपको छापना है, ठीक है। सवाल मैंने पूछा आपसे अमरावती जो है वो कहां पर है, ठीक है। आगे देखिए आपसे आगे सवाल आपके ग्रीन बॉन्ड जारी करने वाला नगर निगम पहला जिला गाजियाबाद, तो पहला सो आपके गाजियाबाद हो गया है, और सेकंड सो सेकंड छापना आपके सेकंड इंदौर हो गया, ठीक है। पहला गाजियाबाद हो गया, सेकंड सो इंदौर हो गया, ये आपको छापना है, ठीक है। आगे देखिए पहला स्मार्ट सिटी पूछा है, सो पहला सो पहला स्मार्ट सिटी पूछूं आपसे भुवनेश्वर छापना, तो भुवनेश्वर जो आपके भुवनेश्वर उड़ीसा जो है वो भारत का पहला स्मार्ट सिटी था आपके। तो पूछे आपसे सौवीं कौन सी, तो सौवीं आपके शिलोंग है, शिलोंग से कहाँ, शिलोंग से मेघालय की राजधानी शिलोंग जो है वो सौवीं स्मार्ट सिटी, ठीक है। तो पहला पूछे आपसे, पहला भुवनेश्वर उड़ीसा हो गया है। सौवीं पूछूं आपसे, सौवीं रसगुल्ला शिलोंग मेघालय हो गया है। और रसगुल्ला पूछे आपसे तीन से दस लाख में आपके टॉप पर कौन, अमरावती, सो ये महाराष्ट्र से, इसका सो ये अरे आंध्र प्रदेश वाला नहीं, महाराष्ट्र वाला, ठीक है। अमरावती जो है वो महाराष्ट्र वाला है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। अमरावती महाराष्ट्र वाला ये आपको छापना है, आंध्र प्रदेश वाला नहीं है, महाराष्ट्र वाला, ठीक है। अमरावती महाराष्ट्र वाला है। प्रवासी भारतीय सम्मेलन इंदौर में हुआ है, और तो आपके पहली स्मार्ट सिटी भुवनेश्वर है आपके, और सौवीं जो है शिलोंग छापना मेघालय, ये भी आपको ग्रीन बॉन्ड जारी करने वाला पहला गाजियाबाद, सेकंड इंदौर है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे देखिए हाल ही में केंद्र सरकार ने A F S P A की समय सीमा को कहां दोस्तों बढ़ा दिया है, अभी दोस्तों हाल ही में छापना A F S P A छाप सो A F S P A पूछूं आपसे, आर्म फोर्स लिखना सो आर्म्ड फोर्स पूछे आपसे, arm forces special power act, लिखिए arm forces special power act जो है वो इसकी फुल फॉर्म है A F S P A की। लिखिए सुनना आपके वापस, armed force special powers act जो है वो इसकी फुल फॉर्म है। मतलब दोस्तों जो हमारे आर्म फोर्स है उनको दोस्तों हम क्या करने वाले हैं, उनको रसगुल्ला हम कुछ पावर देने वाले हैं, वही स्पेशल पावर होने वाली है, उसे बोलते हैं A F S P A. अभी दोस्तों हाल ही में क्या हुआ है, अभी दोस्तों हाल ही में आपके कहां दोस्तों आपके अभी दोस्तों हाल ही में सो नागालैंड, सो नागालैंड, सो नागालैंड और आ, आपके सो अरुणाचल प्रदेश जो है यहाँ दोस्तों आपके अभी दोस्तों हाल ही में इसको छह माह, छह माह के लिए छापना, सो छह माह के लिए इसको एक्सटेंड कर दिया है, इसका तो विस्तार कर दिया है छह माह के लिए, ये आपको छापना, ठीक है। कहाँ दोस्तों नागालैंड के अंदर और सो आपके अरुणाचल प्रदेश जो है यहाँ दोस्तों आपके छह माह के लिए एक्सटेंड कर दिया है, ये आपको छापना है। पूछो दोस्तों आपसे कब से आपके एक अक्टूबर 2023 से अगले छह माह के लिए लागू होने वाला है, ये भी आपको छापना है। तो पहला पॉइंट तो कहाँ दोस्तों एक्सटेंड था, कहाँ दोस्तों एक्सटेंड हुआ छापना, ये आपके अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड में एक्सटेंड हुआ है। ऑप्शन नंबर सी आपका ठीक आंसर है। आप पूछोगे सर ठीक बात सो, आप पूछोगे ब्रह्मास्त्र बैच में क्लास लगातार हो रही है, डेली क्लास ले रहा हूं मैं उसके अंदर जो है, पर एक आध दो बच्चे ऐसे हैं जिनको समझ नहीं आता है क्लास कहां पर होती है। कुछ नहीं करना है आपको, अपना ऐप, आपके उत्कर्ष ऐप आप लॉगिन कर लो, लॉग आउट कर लो। अगर फिर भी दिखाई ना दे आपको तो फोन को दीवार में फेंक के मारो, फिर आपको सारी क्लास, भविष्य की सारी क्लास भी आपको दिख जाएंगे ना। अगर फोन को दीवार में फेंक के मारोगे ना तो सारी क्लास आ जाएंगी उसके अंदर। जो आगे वाली जो क्लास आने वाली, जो आपके जो नवंबर में आएंगी, वो सारी क्लास भी आपको एक साथ दिख जाएंगी अभी की अभी, है ना। हाँ, फोन दीवार में फेंक के मार दो, सारी क्लास आएंगी एकदम, है ना। हाँ ठीक है, गजब आदमी हो यार। Arm force special power act पूछे आपसे, तो ये इसकी फुल फॉर्म है। अभी इसको एक अक्टूबर से नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश के अंदर छह माह के लिए एक्सटेंड कर दिया है, ठीक है। आप पूछोगे सर जो ए एफ एस पी है, तो आपकी जो ए एफ एस पी है जिसकी फुल फॉर्म क्या है, इसको फुल फॉर्म लिखना सो आर्म फोर्सेज, आपके आर्म फोर्सेज स्पेशल पावर जो एक्ट छापना, स्पेशल पावर जो एक्ट है आपके। अगर आपसे पूछो कि भाई साहब सो इसकी जो शुरुआत से पूछे आपसे यह किस वर्ष आया था, ये आपके उन्नीस सौ अट्ठावन में आया था, ये भी आपको छापना सो उन्नीस सौ अट्ठावन का यह एक्ट है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पूछूं आपसे यह एक्ट कब आया आपके उन्नीस सौ अट्ठावन से यह एक्ट आता, ये भी आपको छापना है, ठीक है। आप पूछोगे सर जो एक्ट आया था, सो आप पूछोगे सर यह जो एक्ट आया था वो क्यों दोस्तों आपके इसकी शुरुआत कहाँ हुई छाप सो, जो आपके जो नागालैंड सो, ना, नागाओं के लिखना, नागाओं के विद्रोहों से निपटने के लिए, नागाओं के विद्रोहों से निपटने के लिए इसकी सब शुरुआत हुई छापना। सो नागालैंड में शुरुआत इसकी हुई छापना नागाओं के विद्रोह से निपटने के लिए उन्नीस सौ अट्ठावन सौ आपके अधिनियम के द्वारा arm force special power act लाया गया है, ये आपको छापना है। अगर दोस्तों इसको, अगर दोस्तों ये लागू है, अगर दोस्तों कहीं दोस्तों ये लागू है तो छाप लो। वहां दोस्तों जो आर्म फोर्स है उनको, वहां दोस्तों जो आर्म फोर्स है उनके पास, उनके पास आपके कुछ दोस्तों स्पेशल पावर आने वाली है, ठीक है। आप पूछोगे सर वह स्पेशल पावर कौन कौन सी तो होंगी छापना, मतलब दोस्तों वो किसी को सो उनके पास तो गोली मारने का, सो गोली मारने तक का, गोली मारने तक का अधिकार जो है वो उनके पास तो आने वाला। सो उनके पास दोस्तों आपके तलाशी, तलाशी आपके तलाशी है, तलाशी है, गिरफ्तारी है, इसका अधिकार भी उनके पास में, ठीक है। तलाशी करने का अधिकार आपके, तलाशी करने का अधिकार, गोली मारने तक का अधिकार, गिरफ्तारी का अधिकार जो है आने वाला है इसके अंदर। आर्म फोर्स के पास में स्पेशल पावर आएंगी, वो कौन कौन सी है, गोली मारने का अधिकार, तलाशी करने का अधिकार, गिरफ्तारी का अधिकार, ये मिलने वाला है इसमें। पूछूं आपसे कौन सा आपके अट्ठावन सौ अधिनियम हो गया ये, और सो नागाओं के विद्रोह से निपटने के लिए स्टार्ट हुआ था, ये भी आपको छापना है, ठीक है। लिखिए आपसे पूछे कहां, Arunachal Pradesh, Nagaland, option number C आपका ठीक आंसर है। यहां दोस्तों इसको अभी हाल ही में एक्सटेंड कर दिया है, ये भी आपको छापना है। ये फो, फोटो आपके सामने है, Arm forces special power act जो है वो यहाँ पर आपको दिखाया गया है। अब आप पूछोगे सर ठीक बात है, arm force special power act हो गया है। अगर दोस्तों पूछूँ आपसे बताओ सो, सो नागालैंड पूछे आपसे, नागालैंड जो है इसकी स्थापना सो, इसके सो आपके स्थापना सो, इसकी स्टेट के रूप में स्थापना, पहली बात सो पह, पहली बात सो ये कौन से क्रम का स्टेट बना भारत का, सेकंड दोस्तों आपके कौन सी तारीख को बना है, थर्ड दोस्तों उस तारीख को कौन सा फेस्टिवल स्टार्ट होता है। तीन सवाल आपके सामने, ठीक है। नागालैंड के तीन सवाल है, यह कौन से क्रम का स्टेट है पहला पॉइंट, सेकंड कौन सी तारीख को, सन नहीं पूछा वो तारीख कौन सी आपके, थर्ड उस दिन कौन सा फेस्टिवल है। तीन सवाल आपके सामने, ठीक है। आप पूछोगे सर, आप पूछोगे आप सर की तो नागालैंड पूछोगे आप, अरे ये लिखा हुआ फुल फॉर्म है ना, arm forces special power act जो है यहाँ लिखी है, यही इसकी फुल फॉर्म है, ठीक है। अगर दोस्तों आप पूछोगे कि सर तो नागालैंड जो है इसकी पूछो आपसे, इसकी तो राजधानी पूछो आपसे, इसकी राजधानी कौन सी छात्रों नागालैंड से यहाँ दोस्तों आपके कौन सा आपके सो कौन सी चोटी, तो कौन सी चोटी जो है वो यहाँ पर स्थित है, ये भी आपको छापना है। तो नागालैंड के बारे में राजधानी, चोटी और पूछे आपसे इसकी दोस्तों पूछो आपसे इसकी जो स्थापना है सो इसकी जो स्थापना आपके वो तारीख कौन सी है, एक दिसंबर की वो तारीख छाप सो। और सो इस दिन आपके एक फेस्टिवल स्टार्ट होता है, इसको बोलते हैं हॉर्नबिल फेस्टिवल बोलते हैं छापना, इसे बोलते हैं हॉर्नबिल फेस्टिवल, जिसे दोस्तों हम क्या बोलते हैं, जिसे बोलते हैं फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल, क्या बोलते हैं, त्योहारों का त्योहार बोलते हैं, फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स बोलते हैं, ये आपको छापना है, ठीक है। तो पूछूँ आपसे एक तारीख को इसकी स्थापना दिवस पर हॉर्नबिल फेस्टिवल स्टार्ट होता है, इसे फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल बोलते हैं। पूछे दोस्तों आपसे कौन सा पूछा से, अरे कौन से क्रम का नागालैंड से आपके स्टेट, अरे कौन से क्रम का नागालैंड जो है वो स्टेट बनाता छापना, सो कौन से क्रम का नागालैंड स्टेट बना है वो आपको बताना है मुझे यहाँ पर, ठीक है। आगे देखिए पूछा आपसे, पूछो तो आपसे इसकी राजधानी पूछे आपसे, इसकी राजधानी कोहिमा, सो कोहिमा जो है वो इसकी राजधानी हो गई, ठीक है। यहाँ दोस्तों आपके माउंट सारामती जो है, ये दोस्तों आपके माउंट सारामती सो आपके जो चोटी है आपके छापना कहाँ, नागालैंड के अंदर है, माउंट सारामती चोटी आपके नागालैंड में, ठीक है। तो पूछूँ आपसे ये बताना है कि कौन से नंबर का राज्य जो है वो नागालैंड बना है आपके, तेरहवां नहीं बना, सो तेरहवां कहाँ सो, अरे चौदह सौ फोर्टीन तो पहले ही थे ना आपके, सो फोर्टीन तो पहले ही थे, अरे याद करो सो फोर्टीन तो पहले ही थे आपके, फोर्टीन प्लस छः तो पहले थे आपके, फिर दोस्तों साठ में आपके बना, सो साठ में बना, फिर आपके सिक्सटी थ्री में बना आपके, फिर दोस्तों आपके सिक्स में बना आपके, फिर आपके सेवेंटी सौ वन में बना आपके, फिर आपके सो सेवेंटी और सो सेवेंटी टू में बना आपके, फिर सेवेंटी फाइव में बनता है आपके, फिर दोस्तों आपके एट्टी सेवन में बनता है, फिर आपके दो हज़ार में बनता है सो आपके, फिर आपके चौदह में बना था। ये सारी डेट आपको याद करनी है ना, याद रखना इनको आपके। पूछूँ आपसे तो पूछे आपसे सिक्सटी तो आपके साठ में कौन सा, साठ में पूछा आपसे, अरे तो साठ में कौन बना छापना, साठ में आपसे साठ में महाराष्ट्र और आपके गुजरात अलग हुए छापना, ये बन गए, ठीक है। पूछे सिक्सटी थ्री इसमें आपके नागालैंड बना है, आपके नागालैंड बना सिक्सटी थ्री के अंदर, ठीक है।
सिक्सटी सिक्स पूछूँ आपसे तो कौन आपके सो पंजाब बना पंजाब बना, हरियाणा, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ बना, ये आपको छापना है। ठीक है, पूछे दोस्तों आपसे, पूछो आपसे 71 छापना 71 में कौन बना? हिमाचल प्रदेश जो है, वो यूटी से स्टेट बन गया, ठीक है। 72 छापना सो सेवेंटी टू मणिपुर बना मणिपुर बना छापना, मणिपुर बन गया सो, मणिपुर बन गया, त्रिपुरा बन गया छापना, मणिपुर, त्रिपुरा और सो आपके मेघालय जो है तीन बन गए, ठीक है, सेवेंटी टू के अंदर है ना, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय तीन बन गए सेवेंटी टू के अंदर, ठीक है। पूछूँ आपसे 75 सिक्किम बन गया 75 में छापना, सिक्किम 75 में बन गया 87 सौ अरुणाचल प्रदेश और आपके मिजोरम जो है ये बन गया आपके कब? 87 बन गया आपके दो हज़ार छत्तीसगढ़ आपसे छत्तीसगढ़ छापना, झारखंड और उत्तराखंड छापना, ये तीन बन गए दो हज़ार में आपके। और तेलंगाना पूछो तो तेलंगाना पूछे आपसे, ये बन गया रसगुल्ला कब आपके चौदह बन गया छापना। तो ये सारी डेट आपको छापनी है, सारी डेट नोट कर लेना। पूछे आपसे साठ में महाराष्ट्र, गुजरात, तिरसठ के अंदर नागालैंड बनता है। तो पूछे मैंने मैंने पूछा आपसे फोर्टीन थे आपके, फिफ्टीन बन गया गुजरात आपके, तो सोलवा तो सोलवा जो स्टेट है आपके वो बना नागालैंड, जो सोलवा स्टेट बनता है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। ये सारी डेट मैंने लिख दी है, सारी डेट आपको ध्यान रखनी है। ऑल इन वन किफायती बीमा कवर पूछे आपसे, सो बीमा जो विस्तार आपके पूछे अभी दोस्तों हाल ही में किसने प्रारंभ किया, सो बीमा विस्तार छापना। सो पहली बात तो पूछूँ आपसे बीमा दोस्तों विस्तार जो है पूछे आपसे, सो पहली बात तो इसकी शुरुआत करने वाला कौन आपके, सो इसकी शुरुआत करने वाला कौन आपके, सेकंड दोस्तों आपके इसकी शुरुआत क्यों हुई है आपके, थर्ड दोस्तों इसके अंदर क्या खास बात है, ये तीन सवाल आपके सामने पूछूँ आपसे। इसकी शुरुआत पूछा से, इसकी तो शुरुआत करने वाला कौन है, I R D I है, इसके बारे में पढ़ेंगे अभी हम, है ना। तो पूछे आपसे इसकी शुरुआत करने वाला कौन आपके, I R D I शुरुआत करने वाला है, ठीक है। अगर दोस्तों पूछूँ आपसे गोवा रहेगा क्या, हाँ लिख लो गोवा छाप लो, गोवा जो है आपके वो 87 बनता है, ये भी छाप लेना ना। गोवा जो है सत्यासी वाला गोवा, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सत्यासी में ये दोनों बनते हैं और गोवा बनता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सुनिए आपके अभी दोस्तों हाल ही में बीमा विस्तार आपकी शुरुआत हुई है, आपके सवाल पूछे आपसे इसकी शुरुआत करने वाला कौन आपके, शुरुआत करने वाला I R D I छापना, ये क्या है वो अभी आगे हम पढ़ने वाले, ठीक है। हमारा मुद्दा ये है, सो बीमा विस्तार जो है उसकी शुरुआत आपसे पूछे आपसे क्यों दोस्तों अभी हाल ही में छापना, सो लास्ट माइल बीमा कवरेज बढ़ाना इसका उद्देश्य है। सो लास्ट माइल आपके हर कोने तक, भारत के हर कोने तक, भारत के हर कोने तक बीमा कवरेज जो है उसको उपलब्ध कराना जो है उद्देश्य छापना, भारत के हर कोने तक बीमा जो कवरेज आपके बीमा जो कवरेज है उसको बीमा कवरेज को बढ़ाना जो है ये इसका उद्देश्य हो गया है।
नाम से नाम बीमा विस्तार, बीमा का विस्तार करना छापना सो इंश्योरेंस जो है उसको भारत के लास्ट माइल कनेक्टिविटी करना, आपके हर कोने तक पहुंचाना, ये इसका उद्देश्य है। लॉन्च करने वाला, सो लॉन्च करने वाला I R D I launch करने वाला, ठीक है। अगर आपसे पूछ ले कि सर ये जो है क्यों दोस्तों आपके ये ऑल इन वन, ठीक है, सो ये ऑल इन वन है और सो किफायती जो आपके रेट हैं आपके उनके ऊपर उपलब्ध है, आपके अफोर्डेबल प्राइस में उपलब्ध है। सो ये ऑल इन वन है। सो ये क्या है, सो ऑल इन वन है, सो ऑल इन वन है और रसगुल्ला और सो आपके और सो अफोर्डेबल जो प्राइस है इसमें ये उपलब्ध होने वाला, ये भी आपको छापना है, ठीक है। ऑल इन वन दोस्तों मतलब दोस्तों इसके अंदर सो मतलब rasgulla, so all in one मतलब दोस्तों पूछूँ आपसे कि इसके अंदर हेल्थ वाला भी है, सो इसके अंदर आपके हेल्थ है, इसके अंदर संपत्ति वाला भी है, इसके अंदर जीवन वाला भी है, सारे सो सारे जो आपके बीमा होंगे सारे एक साथ है ना। ऑल इन वन छापना, हेल्थ वाला भी इसमें आ गया, सो हेल्थ वाला भी इसमें आ गया है, संपत्ति वाला सो इसमें आ गया आपके हेल्थ है, संपत्ति सो आपके लाइफ वाला इंश्योरेंस जो है वो भी इसके अंदर आपके सारे बीमा जो है एक साथ मिलने वाले इसके अंदर और अफोर्डेबल प्राइस में मिलेंगे। इसका नाम बीमा विस्तार है। लॉन्च करने वाला I R D A I से लॉन्च करने वाला, ऑप्शन नंबर डी आपका ठीक आंसर है। अब आप पूछोगे सर जो है I R D A I है आपके, इसकी फुल फॉर्म है भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण, फुल फॉर्म है इसके insurance regulatory and development authority of India जो है वो इसकी फुल फॉर्म है, I R D A I इसकी फुल फॉर्म है। आप पूछोगे सर तो पहला पॉइंट इसकी स्थापना किस समिति की सिफारिश पर होती है आपके, सेकंड इसकी स्थापना कब दोस्तों आपके कब होती है आपके, थर्ड आपके इसको आपके थर्ड सो इसकी दोस्तों आपके इसको दोस्तों आपके इसको वैधानिक संस्था जो है, इसको वैधानिक संस्था जो है वो किस अधिनियम से बनाया गया, और फोर्थ दोस्तों इसके वर्तमान हेड कौन है। ये चार सवाल आपसे पूछ सकता है। पहला पॉइंट इसकी जो स्थापना पूछा से इसकी जो स्थापना हुई है पहला पॉइंट आपके वो कौन सी कमेटी है, मल्होत्रा सर, मल्होत्रा मल्होत्रा जो मल्होत्रा कमेटी जो है इसकी सिफारिश पर इसकी स्थापना होती है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। पूछूँ आपसे I R D I की स्थापना पूछे आपसे कमेटी कौन सी, तो कमेटी है मल्होत्रा कमेटी, ये आपको छापना है, ठीक है। सेकंड दोस्तों पूछे आपसे इसकी स्थापना 1999 में इसकी स्थापना होती है, लेकिन दोस्तों इसको पूछे तो आपसे, लेकिन दोस्तों इसको वैधानिक संस्था जो है छापना वो कब बनाया गया, सो 2000 के अधिनियम से बनाया गया, ये भी आपको छापना है, ठीक है। अभी दोस्तों वर्तमान पूछा से, अभी दोस्तों वर्तमान में सो देवाशीष पांडे जो है छापना, देवाशीष जो पांडे हैं वो वर्तमान इसके हेड है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। तो I R D I insurance regulatory and development authority of India Malhotra समिति के सिफारिश पर स्थापना होती है, वन ट्रिपल नाइन में आपकी स्थापना होती है इसकी, 2000 का अधिनियम साथ आपके आता है, हेड इसके देवाशीष पांडे, ये चार पॉइंट आपको छापने, ठीक है। अगर दोस्तों पूछूँ आपसे रसगुल्ला, अगर दोस्तों पूछे आपसे आरबीआई की जो स्थापना है वो किस कमेटी की सिफारिश पर ज़्यादा, वो किस समिति की सिफारिश पर होती है छापना। आपके आरबीआई की स्थापना समिति कौन सी आपसे आपके सेंट्रल विजिलेंस जो कमीशन है इसकी जो स्थापना होती है उसकी समिति कौन सी है आपके? थर्ड छापना आरबीआई की स्थापना समिति पूछा आपसे, सीबीसी पूछा आपसे, जो आपके लोक सेवा आयोग छापना, जो लोक सेवा आयोग है इसकी जो स्थापना होती है पूछे आपसे, उसकी समिति कौन सी है ये छापना सो उसकी जो कमेटी है वो कौन सी छापना। आरबीआई, सीबीसी, लोक सेवा तो आपके लोक सेवा आयोग हो गया। हाँ देवाशीष पांडे छाप लो, वो ठीक बात है ना, क्या हो गया उसमें, पांडा पांडे में कुछ होने वाला थोड़ी है यार रसगुल्ला ना। बताओ आपके आरबीआई की स्थापना यंग हिल्टन कमीशन कौन सा है, यंग हिल्टन कमीशन, इसको शाही आयोग बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, शाही आयोग बोलते हैं छापना। आरबीआई की स्थापना होती है आपके 1 अप्रैल 1935 को स्थापना होती है, ठीक है। यंग हिल्टन कमीशन शाही आयोग आपका ठीक आंसर होने वाला है, ठीक है। पूछूं आपसे सीबीसी आपके सो छापना, इसकी जो स्थापना होती है संथानम समिति की सिफारिश पर होती है छापना, ये आपके 1965 की है, ये भी आपको ध्यान रखना, ठीक है। संथानम कमेटी पूछे आपसे, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन की स्थापना, ये आपको छापना है, ठीक है। थर्ड दोस्तों पूछो आपसे लोक सेवा दोस्तों आयोग पूछे आपसे, इसकी दोस्तों स्थापना छापना, इसकी स्थापना ली आयोग की सिफारिश पर होती है, ये भी छापना। सो ली कमीशन आपके पब्लिक सर्विस कमीशन की स्थापना, ये भी आपको ध्यान रखना, ठीक है। पूछे आपसे, पूछो आपसे रेलवे बोर्ड जो स्थापना, सो रेलवे जो बोर्ड है इसकी स्थापना पूछे आपसे, रेलवे बोर्ड की स्थापना कौन सा जो आयोग है आपके उसकी सिफारिश पर होता है, ये आपको छापना है। रेलवे आयोग, रेलवे बोर्ड की जो स्थापना पूछे आपसे, सो स्थापना पूछूँ आपसे वो कौन सा आयोग है वो भी आपको छापना है। रेलवे बोर्ड वाला बताओ आपसे, रेलवे बोर्ड वाला आयोग कौन सा आपके किसके काल में आयोग बना था आपके बताओ, आयोग कौन सा है, किसके काल से बनता है आयोग, ये दोनों सवाल छाप सो। आयोग कौन सा छापना, अरे लिखवाया मैंने कल ही लिखवाया मैंने आपको, कल परसों ही लिखवाया था। रेलवे बोर्ड वाला आयोग जो है कल परसों ही लिखवाया था मैंने आपको, कल शायद ब्रह्मास्त्र बैच में लिखवाया है ना, हाँ बिल्कुल ठीक बात है। बताओ कौन सा है, ऊपर दिखाना, ऊपर दिखाना, हाँ चलाओ चलाओ। रेलवे बोर्ड वाला पूछे आप छापना, रेलवे बोर्ड वाला कौन सा है, रॉबर्टसन आयोग कौन सा है, रॉबर्टसन आयोग छापना, रॉबर्टसन जो आयोग है आपके वो रेलवे बोर्ड वाला आयोग, ये भी छापना, ठीक है। रॉबर्टसन आयोग, रेलवे बोर्ड, ये भी आपको ध्यान रखना, ठीक है। पूछूँ आपसे काल सो, काल किसका सो, कर्जन का काल है, ये भी आपको छापना, ठीक है। कर्जन का काल हो गया आपके, रॉबर्टसन आयोग हो गया है, रेलवे बोर्ड वाला ये भी छापना है आपको, ठीक है। आगे देखिए, मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना पूछे आपसे, कहाँ दोस्तों प्रारंभ हुई छापना, अभी दोस्तों हाल ही में, अरे सो बिहार वालों आपके लिए स्टार्ट हुई है ना, मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक पूछे आपसे उद्यमी जो योजना है आपके, उद्यमी जो योजना है आपके, अभी दोस्तों हाल ही में इसकी शुरुआत होने वाली है। पूछे आपसे, पहले पहली बात तो पूछूँ आपसे, इसकी घोषणा करने वाले कौन आपसो? घोषणा करने वाले कौन है? नीतीश कुमार जी। नीतीश कुमार जी मतलब सो मतलब रसगुल्ला कहाँ के मुख्यमंत्री सो? बिहार के मुख्यमंत्री। बिहार सो बिहार सो यहाँ पर शुरुआत इसकी होने वाली छापना। सीएम अल्पसंख्यक पूछे आपसे, उद्यमी योजना है, उसकी शुरुआत कहाँ सो? बिहार में हुई है। पहला पॉइंट तो ये हो गया, ठीक है। सेकंड दोस्तों पूछो आपसे किसके लिए सो? सो माइनॉरिटी है उनके लिए स्टार्ट होने से माइनॉरिटी को एंटरप्रेन्योर बनाना, ये इसका उद्देश्य छापना। सो माइनॉरिटी जो आपके समुदाय छापना, जो आपके जो, जो आपके अल्पसंख्यक समुदाय छापना, सो जो सो माइनॉरिटी समुदाय है इनको इनको उद्यमी बनाना जो है ये उद्देश्य इसका होगा। सो मतलब दोस्तों आपके मतलब आपके सो स्वरोजगार जो है, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जो है उसको बढ़ावा देना उद्देश्य है। मतलब दोस्तों नौकरी मत मांगो, गवर्नमेंट जॉब मत मांगो, अपना रोजगार खोल लो भाई। कहने वाली बात सीधी है, ठीक है। बिहार वाले कह रहे हैं नौकरी मत मांगो, हमारे पास नौकरी नहीं है देने के लिए, अपना रोजगार खोल लो। माइनॉरिटी अगर आप हैं तो आपके लिए सुविधा है, अपना रोजगार खोल लीजिए। आप बोलोगे सर पैसा नहीं है, कोई बात नहीं, पैसा देंगे हम आपको, पर नौकरी नहीं देंगे ना, पैसा देंगे हम आपको। बोला गया है दस लाख दस लाख रुपए जो सो दस लाख रुपए जो है वो मिलने वाला है इसके अंदर आपके, जिसमें से पांच लाख रुपए तो लोन मिलेगा और पांच लाख रुपए जो है वो आपको मिलने वाला अनुदान, ठीक है। पांच लाख रुपए जो है वो मिलेगी आपको सब्सिडी, अनुदान मिलेगा, ये भी छापना, ठीक है। पांच लाख रुपए लोन मिलेगा, पांच लाख रुपए अनुदान मिलेगा। अपना खुद का सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, आप अपना खुद का आपके सेल्फ एम्प्लॉयमेंट खोल लीजिए, अपना खुद का रोजगार खोलिए, आप एंटरप्रेन्योर बनिए। नौकरी लेने वाले नहीं, आप नौकरी देने वाले बन जाओ। सीधी सी बात यह है, आप नौकरी दो, क्या नौकरी मांग रहे हो गवर्नमेंट आपके, छोड़ दो नौकरी, आप नौकरी दो, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्टार्ट कर दो, है ना, खुद का एम्प्लॉयमेंट स्टार्ट कर दो। सीधी सी बात यही है कि खुद रोजगार करो, हमसे नौकरी मत मांगो। हम आपके लिए सौ करोड़ रुपए जो है वो फंड कर रहे हैं, क्या हम आपके लिए सौ करोड़ रुपए जो है वो इस योजना के लिए फंड दे रहे हैं, इसमें आपके दस लाख रुपए आपको मिलेंगे, पांच लाख रुपए लोन मिलने वाला है और पांच लाख रुपए जो आपको वो अनुदान मिलने वाला है। ये आपको वापस नहीं देना, ये वापस नहीं, ये सो आपको ये वापस देना पड़ेगा ब्याज सहित आपके, ये वापस नहीं देना आपको, ये उद्देश्य है। सौ करोड़ रुपए फंड इसके लिए किया गया है, ये भी आपको छापना है। तो लिखिएगा बिहार ऑप्शन नंबर एक ठीक आंसर हो गया है। यहाँ दोस्तों आपके मुख्यमंत्री जो आपके माइनॉरिटी जो योजना है, आपके एंटरप्रेन्योर योजना स्टार्ट हुई है, ऑप्शन नंबर एक ठीक आंसर है। अगर दोस्तों पूछूं आपसे, अगर दोस्तों ये फोटो देखिए आपके सामने, मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना, और ये नीतीश कुमार जी आपके सामने यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अगर दोस्तों पूछे आपसे मुख्यमंत्री, देखो दोस्तों देखना, मुख्यमंत्री सीखो कमाओ, यहां भी दोस्तों वही है ना, यहां भी दोस्तों वही आपके मुख्यमंत्री सीखो कमाओ, सीख लो कमाओ, अपना रोजगार मत मांगो, ठीक है। ये किससे है ये पूछो आपसे, ये कहां स्टार्ट हुई छापना, मुख्यमंत्री पूछे आपसे सीखो कमाओ योजना जो है वो कहां स्टार्ट हुई छापना। तो पूछे आपसे मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री चिरंजीवी बीमा, चिरंजीवी पूछे आपसे, बीमा योजना पूछूँ आपसे, कहाँ स्टार्ट हुआ इंदिरा गांधी, सो इंदिरा आपके, सो इंदिरा महिला, इंदिरा महिला स्मार्टफोन पूछे आपसे, स्मार्टफोन योजना छापना, ये कहाँ आपके इंदिरा महिला स्मार्टफोन योजना जो है वो कहाँ के सो स्टार्ट छापना। ये तीन सवाल आपके सामने। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना पूछे आपसे, अरे मध्य प्रदेश सीख लो कमाओ अपना, नौकरी मत मांगो, है ना, सीखो कमाओ नौकरी मत मांगो, ठीक है। चिरंजीवी बीमा छापना, राजस्थान सो आपके राजस्थान आपके यहाँ 25 लाख रुपए जो आपके वो बीमा मिलने वाला है इसके अंदर, ये भी छापना, ठीक है। इंदिरा महिला स्मार्टफोन महिलाओं के, महिलाओं के लिए बोला है, महिलाओं के लिए बोला है आपको स्मार्टफोन मिलेगा, अपने रील्स वील्स देखो, खाना कैसे तो मतलब दोस्तों महिलाएँ दोस्तों देखना आप दोस्तों, आपके सो घर में सो मम्मी अगर है, आपकी बीवी अगर है दोस्तों, तो वो सारे दिन सारे दिन देखना, सारे दिन देखती है कि यार सारे दिन कौन सा खाना बनाना है, ये वाली डिश बनानी है। पर दोस्तों अंत में शाम को बनती वही है आपके कौन सी, आपके टिंडे की सब्जी, आपके आपके घिया की सब्जी अंत में बनेगी वही, पर सारे दिन ये वाली बनाएँगे, ये वाली डिश बनाएँगे, ये वाला, ये वाला कुल्लड़ आपके पिज्जा बनाएँगे, पर अंत में बनेगा क्या, अंत में बनेगा शाम को वही आपके सो वो टिंडा बैंगन भिंडी वही बनने वाली है। सारे दिन देखेंगे है ना कि ये बनाएँगे, ये बनाएँगे, पर अंत में बनेगा टिंडा बैंगन भिंडी, है ना। देखिए इंदिरा महिला स्मार्टफोन योजना सो राजस्थान सो अभी हाल ही में स्टार्ट हुई है आपके यहाँ, सो महिलाओं को स्मार्टफोन मिल रहा है, वो डिश देखेंगे इसके अंदर और फिर बनाएँगे नहीं, है ना। आगे देखिए गूगल ने बनाया अपना 25 में हैप्पी बर्थडे, बड़ी खुशखबरी की बात दोस्तों आपके गूगल ने आपके अपना हैप्पी बर्थडे बना ली। सो इसकी मम्मी पूछूँ आपसे, तो इसकी मम्मी कौन है छापना, इसकी मम्मी कौन छापना, इसकी मम्मी है अल्फाबेट, कौन सी आपके तो अल्फाबेट जो कंपनी है उसकी पेरेंट कंपनी है, ये भी छापना। सो ये कहाँ की सो यूएसए कंपनी छापना, अमेरिका अल्फाबेट आपके पेरेंट कंपनी है इसकी, ये छापना। अट्ठानवे में इसकी स्थापना होती है। सो आपके जो आपके सर्गे बिन और लैरी पेज ने स्थापना की, छापना, ठीक है। सर्गे बिन लैरी पेज ने स्थापना की, अट्ठानवे में स्थापना होती है इसकी। और वर्तमान सीईओ कौन आपके, सुंदर पचौरी वर्तमान सीईओ है आपके इसके। और इसकी मम्मी कौन है, अल्फाबेट जो है वो इसकी मम्मी है गूगल की, ये भी आपको छापना है, ठीक है। आगे बढ़िए नेक्स्ट आपके जयपुर सेंटर से आपके रेलवे एएलपी और टेक्निकल के लिए, टेक्नीशियन के लिए पांच अक्टूबर से नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं। हिंडोन हाइट्स गोपालपुरा बाईपास पर स्टार्ट हो रहे हैं। रेलवे एएलपी और टेक्नीशियन के लिए स्टार्ट हो रहे हैं। ऑनलाइन ऑफलाइन बैच है, जयपुर सेंटर से स्टार्ट हो रहा है, पांच अक्टूबर की तारीख से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। बाकी दोस्तों आपके लिए सूचना ये है, कल सुबह छह बजे सुन लीजिए, कल सुबह छह बजे तैयार हो ना आप लोग, कल सुबह छह बजे आपकी तीन घंटे की क्लास होने वाली है, तैयार हो आप इसके लिए। कल सुबह छह बजे आपके सामने तीन घंटे की क्लास आपकी होने वाली है।
सन 2023 का पूरा करंट अफेयर्स जो है वो आपको स्पेशल एपिसोड जो है वो कल मैं कराने वाला हूँ। कल इसको लास्ट कर देंगे हम, कल समाप्त कर देंगे इसको हम जो है, और फिर परसों दोस्तों आपको वापस से करंट अफेयर्स पढ़ाऊँगा सुबह जो है। सुन लीजिए 2023 का करंट अफेयर्स का स्पेशल एपिसोड जो है वो कल सुबह छह बजे आने वाला है। ऊपर आपको लिंक मिलेगा इसका जो है, लिंक है ऊपर, ऊपर लिंक आपको मिलना होगा, ऊपर लिंक है आपके सामने, उस लिंक को आप क्लिक करना, ये वाली क्लास मिल जाएगी आपको। तेईस का करंट अफेयर्स का स्पेशल एपिसोड कल सुबह छह बजे आने वाला है और कल क्लास होगी आपकी तीन घंटे क्लास होने वाली है। कोई भी आपका एग्जाम हो भविष्य के अंदर, राजस्थान हो या बिहार हो या यूपी हो आपके, या कोई और स्टेट एग्जाम है, सेंटर आपका दिल्ली पुलिस एग्जाम या फिर कोई और एग्जाम सेंटर वाला है, सभी के लिए महत्वपूर्ण होने वाला है। तेईस का करंट अफेयर्स का पूरा एपिसोड जो है वो कल सुबह छह बजे आने वाला है। तीन घंटे क्लास आपकी होने वाली है कल सुबह, तैयार रहना। कल तीन घंटे पढ़ाऊंगा मैं आपको, सुबह छह बजे पढ़ाऊंगा, कल सुबह छह बजे आपके सामने स्पेशल एपिसोड आएगा, ये भी आपको तैयार रहना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आपके सामने फूल पत्ती वाला, जुलाई वाला मैगजीन या अगस्त वाला मैगजीन आपके सामने, ये वाला मैगजीन तो पढ़ना ही पढ़ना है आपको, अगस्त वाला, ठीक है। अगर मार्केट में हो तो पढ़ लेना, अगस्त वाला मैगजीन आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है, ठीक है। बाकी दोस्तों देखिए आपके सामने रिवीजन करते हैं, देखना फाइव आइज अलायंस में Australia, Canada, New Zealand, America, England, पांच देश शामिल है, ऑप्शन नंबर डी आंसर, ठीक है। आगे दोस्तों देखना आपके नेक्स्ट आपके एशियाई खेल में इकतालीस वर्ष बाद कौन सा आपके घुड़सवारी हॉर्स राइडिंग गोल्ड है ना। पूछे भारत इंडोनेशिया ऑस्ट्रेलिया पूछो आपसे त्रिपक्षीय अभ्यास I Sahyadri, option number एक आंसर हो गया है। विश्व पर्यटन दिवस पूछे आपसे सत्ताईस सितंबर, ऑप्शन नंबर डी आंसर हो गया है। दादा साहब फाल्के अवार्ड पूछे आपसे वहीदा रहमान, ऑप्शन नंबर एक आंसर हो गया है। नई दिल्ली पहली ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूल छापना Indian Oil, option number B answer हो गया है। चैटर पूछे आपसे Sikkim, option number C answer हो गया है। देखना आपके मोटो जी भी पूछो आपसे जीतने वाला मार्को बेज्जी आपके इटली वाला, ऑप्शन नंबर एक हो गया है। यूनिक्लो का ब्रांड एम्बेसडर कटरीना के, ऑप्शन नंबर सी हो गया है। और चाक ने पूछा आपसे छत्तीसगढ़ आपके एजुकेशन वाली, option number C, World Bank ने इसमें हेल्प की है। जूरिक डायमंड पूछे आपसे लीग में आपके नीरज चोपड़ा आपके जूरिक आपके जूरिक आपके डायमंड लीग पूछूं आपसे, इसमें गोल्ड जीता, ऑप्शन नंबर एक ठीक आंसर, ठीक है। बाकी ये सवाल आपके लिए आपके, और ये करंट अफेयर्स की क्वेश्चन आपके सामने है, ये मैगजीन आपके सामने यहाँ पर है, ठीक है। कल सुबह जो है वो आपके सामने एक बड़ी क्लास आने वाली है, तैयार रहना उसके लिए। कल सुबह छः बजे आपकी क्लास होने वाली है, ठीक है। तो कल सुबह छः बजे ये क्लास आपकी होगी और इसके अंदर मैं आपके सामने जो 2023 है उसके महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स जो है वो आपके सामने रखने वाला हूँ, ठीक है। ऊपर दिखा और ऊपर, हाँ देखिए भाई, कल मेरे पास, कल मेरा करंट अफेयर्स एंड हो जाएगा आपका रिवीजन जो है ना, उसके बाद आपके सामने एक आपके स्टैटिक जो जीके है ना, उसकी सीरीज़ आएगी, जो एक अक्टूबर जो होगा ना, एक तारीख के साथ छुट्टी आपकी हो सकती है, मुझे आइडिया नहीं है, बताऊँगा मैं आपको। मतलब अक्टूबर तीस तारीख जो होगी ना, तीस अक्टूबर जो होगा, तीस सितंबर जो होगी, वहाँ से आपके सामने लल्लन टॉप में, लल्लन टॉप के अंदर स्टैटिक जो जी के है, वो आपकी आने वाली है। करंट मैंने आपको बहुत पढ़ा दिया इस महीने के अंदर आपको। इस महीने सितंबर माह में आप बताना खुद लोग मुझे, सितंबर माह कैसा लगा आपको? मतलब कंटेंट मैंने सितंबर माह की जो ये महीना स्टार्ट हुआ है, इस महीने में मैंने आपको बहुत कंटेंट दिया है। भर भर के कंटेंट दिया मैंने आपको सितंबर माह के अंदर जो है। आप बताओ लोग मुझे, जैसे आपके, अब मैं आपके सामने जो अक्टूबर जो माह आने वाला है, इसके अंदर आपके जो स्टडी जीके वाला पोर्शन है, वो आपको कंटेंट में लूँगा, लल्लन टॉप में लेने वाला हूँ इसको मैं आपके। और सो जीके कौन सा आपके डांस है, या फिर आपका जो आपके ये लोक वाद्य यंत्र है आपके, और डांस हो गया, फेस्टिवल हो गए आपके, या आपके सो और आपके दिवस हो गए, ये सारा जो जीके है वो पढ़ाऊँगा आपको अक्टूबर माह के अंदर। तो ये आपके लिए तारीख तय हो चुकी है, तीस सितंबर की तारीख को मैं स्टार्ट करने वाला हूँ सुबह वाली क्लास में छः बजे के यही दोस्तों आपके सामने जो है करंट अफेयर्स तो पढ़ेंगे हम, बाकी आपके जो जीके है हमारी वो भी पढ़ने वाले हैं। मैंने करंट अफेयर्स आपको खूब रिवाइज करवाई है इस महीने, और अंत में मैं आपको कल जो है लास्ट क्लास आपकी होने वाली है, इसके बाद करंट अफेयर्स का कोई भी रिवीजन नहीं होगा मेरी तरफ से। कल लास्ट क्लास आपकी होने वाली है, कल लास्ट क्लास करंट अफेयर्स का रिवीजन की होगी, सुबह छः बजे होने वाली है, उसके बाद एक भी क्लास आपकी नहीं होगी, ठीक है। तो कल ढंग से रिवाइज कर लेना, सुबह छः बजे आना है आपको, और नौ बजे तक रहने वाली क्लास होगी आपके, तीन घंटे चार घंटे चलेगी क्लास। कल मैं करंट अफेयर्स तेईस वाला, मैंने पिछली चार पाँच क्लासें ली हैं, उसमें पूरा करंट अफेयर्स आपका रिवाइज करा दिया मैंने, पूरा करंट अफेयर्स पढ़ा दिया है। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त पूरा पढ़ा दिया है। कल लास्ट क्लास आपकी करने वाला हूँ, तीन घंटे क्लास आपकी होने वाली है कल, इसमें आपके बहुत सारे सवाल बनने वाले हैं, वो पढ़ा दूँगा मैं आपको। कुछ 2022 के सवाल भी होंगे, वो भी लिखाऊँगा। जब फीफा वर्ल्ड कप आपके 22 में हुआ था, पर हमारे लिए महत्वपूर्ण होने वाला है, ये भी आपको लिखा दूँगा तो आपके, और सब बहुत सारे सवाल आपके पढ़ा दूँगा। तो कल एक महत्वपूर्ण क्लास आपकी होगी कल सुबह छः बजे, तैयार रहना। कोई भी एग्जाम आप दे रहे हो, चाहे बीपीएससी हो, चाहे आपके स्टेट पीसीएस हो, चाहे राजस्थान का हो, चाहे आपके बिहार का हो, चाहे आपके यूपी का हो, चाहे आपके इंडिया लेवल का एग्जाम हो, कोई भी एग्जाम देना, करंट अफेयर्स अगर आती है आपके, तो कल सुबह वाली क्लास आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाली है। और बताओ, स्पोर्ट्स वाला पढ़ा दिया मैंने ना, देखना आप, स्पोर्ट्स वाला क्लास जो है पढ़ा चुका हूँ, स्पोर्ट्स साइंस टेक पढ़ा चुका हूँ, चेक करना।
बजट भी कल पढ़ाऊँगा ना, कल पढ़ाऊँगा, ठीक है? जो बजट वाला पोर्शन है वो भी अब कल आ जाएगा ना। जो बजट वाला पोर्शन है वो भी कल पढ़ा दूँगा आपको, ठीक है? जो बजट वाला पोर्शन है आपका वो भी कल होगा ना। बजट भी कल पढ़ाऊँगा आपको। इकोनॉमिक्स करंट अफेयर्स भी कल पढ़ाऊँगा मैं आपको। अवार्ड्स भी कल पढ़ा दूँगा मैं आपको। अवार्ड जो है, अपॉइंटमेंट पढ़ा दूँगा, युद्ध अभ्यास पढ़ा दूँगा आपको मैं, और जो आपके दिवस हैं, महत्वपूर्ण जो दिवस हैं, ये भी पढ़ा दूँगा आपको। बाकी जो और करंट अफेयर्स है ये भी पढ़ा दूँगा, ये सारी चीज़ें पढ़ा दूँगा कल, है ना। साइंस टेक पढ़ा दी मैंने, ना। स्पोर्ट्स साइंस टेक पढ़ा दी मैंने, शाम को आठ बजे पढ़ाई है, कल पढ़ाई है एक तो, एक परसों पढ़ाई है। और बताओ। राम राम जी। ऊपर दिखा ना। हाँ सर, हरदीप सिंह निज्जर की हत्या पाकिस्तान ने करवाई है। क्या ही करना आपको, <laughs> मर गया ना <laughs> बहुत है। सर डायमंड लीग में सिल्वर जीता है, मैंने क्या कर दिया, गोल्ड कर दिया क्या? अरे डोपा लाल, सिल्वर कर लेना उसको ना। कहाँ गया? अच्छा गोल्ड तो इसने जीता किसमें आपके गोल्ड जीता इसने लुसाने में, लुसाने में और छावना दोहा में, यहाँ गोल्ड जीता है ना। ज्यूरिख में इसने सिल्वर जीता है, ठीक बात है। ऑप्शन नंबर बी ठीक है ना, सिल्वर, वेरी गुड। लुसाने में गोल्ड जीता है और दोहा में गोल्ड जीता है, दोनों में गोल्ड जीता है, ठीक है। और ज्यूरिख में आपके सिल्वर जीता है। और बताइए आपके हाल चाल कैसे हैं, बढ़िया हो आप? ब्रह्मास्त्र क्लास, ब्रह्मास्त्र क्लास, हाँ सितंबर माह पोषण माह था, हमारा भी पोषण हो गया। सितंबर माह मैंने आपको बहुत कंटेंट दिया, भर भर कंटेंट दिया सितंबर माह में। मतलब आप अगर पूरी तीस दिन की क्लास देखोगे ना मेरी सितंबर माह की, आपका दिल खुश हो जाएगा। सितंबर माह अगर आपने मुझसे पढ़ा है, यकीन मानना सितंबर मैंने आपको करंट अफेयर्स खूब पढ़ाई है, जीके मैंने खूब पढ़ाया आपको, बहुत सारी चीज़ें अपने हाथ से लिखी है मैंने यहाँ पर सितंबर माह के अंदर। अब तीस तीस जो सितंबर आने वाली है उस दिन से मैं आपके सामने लल्लन टॉप स्टार्ट करने वाला हूँ और उसके अंदर जो है आपका जीके वाला पोर्शन स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। जो ये पढ़ा रहा हूँ तो पढ़ाऊंगा ही, और जीके वाला पोर्शन स्टार्ट करेंगे हम तीस तारीख से लल्लन टॉप के अंदर। बाकी क्या बोलते हैं, कल जो है आपकी बड़ी क्लास होने वाली है, उसके लिए तैयार रहना है। आज भगत सिंह जी भगत सिंह जी का हैप्पी बर्थडे। वो मोहब्बत भी बड़ी कमाल की रही होगी, जिसका रांझा भगत सिंह जिसकी हीर आज़ादी रही होगी, वो मोहब्बत भी बड़ी कमाल की रही होगी, है ना। एसएससी के लिए बिल्कुल ठीक बात है, एसएससी के लिए महत्वपूर्ण है। अरे ये सारी करंट अफेयर्स जो पढ़ा रहा हूँ आपके एग्जाम में ही आने वाली है, आप आराम से हिस्ट्री के बाद क्या पढ़ाओगे वहाँ पर? ज्योग्राफी पढ़ाऊँगा ना। हिस्ट्री के बाद ज्योग्राफी पढ़ाऊँगा ब्रह्मास बैच में। हिस्ट्री फिर ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी स्टार्ट करूँगा वहाँ पर। जो आपको मैंने बुक दी थी ना, उस बुक को आपको पढ़ा दूँगा ना। कल का टाइम सुबह छः बजे, वही जो क्लास अपनी होती है डेली वही टाइम है। सुबह छः बजे टाइम है कल का, कोई नया टाइम थोड़ी है। कल सुबह छः से नौ रहेगी क्लास, है ना। कल बड़ी क्लास रहेगी, है ना। एमटीएस में पच्चीस से पच्चीस में से अट्ठारह आ गए, बड़ी अच्छी बात है, ऑल the best. वैसे पच्चीस की पच्चीस आने चाहिए थे, अट्ठारह क्यों आए, समस्या है। सात क्वेश्चन बढ़ाने पड़ेंगे। अब मुझे लगता है आपका जीके वाला पोर्शन कमजोर है ना, जो स्टैटिक जीके वाला पोर्शन है। करंट अफेयर्स तो अगर आपने इस महीने मुझसे पढ़ा है तो आपकी मजबूत हो ही जाएगी। और जो कल लास्ट क्लास आने वाली, कल और पढ़ लेना, कल वाली क्लास पढ़ लेना, लास्ट क्लास आपकी हो जाएगी, है ना, हो जाएगी। कल लास्ट क्लास है वो पढ़ लेना, आपकी हो जाएगी। तीन घंटे क्लास रहने वाली है, पढ़ लेना, ठीक है। बाकी आपके जो अब स्टैटिक जीके वाला पोर्शन है, जहाँ नंबर कटते हैं आपके, वो मैं लेकर आने वाला हूँ आपके सामने तीस तारीख से ना। तीस तारीख से सुबह छः बजे वाली क्लास में आपके जो लल्लन टॉप आएंगे, ये लल्लन टॉप दोस्तों आपके सामने आने वाले कौन से, ये जीके वाले आने वाले लल्लन टॉप, ये आपके लिए सूचना है, ठीक है। तीस तारीख से इस क्लास के अंदर लल्लन टॉप में जीके आएगी, ये आपके लिए सूचना है, ठीक है। अगला एक महीना और दो मुझे आप, अक्टूबर का महीना और दो, और जीके भी आपकी मजबूत हो जाएगी। जीके कौन सी आपकी जो कहीं नहीं पढ़ते हो आप लोग, जो है जैसे डांस है, शास्त्रीय भाषाएं है, क्लासिकल लैंग्वेज है आपके, या आपके वाद्य यंत्र हैं, या आपके सबसे ऊंचा कौन है, आपके सबसे नीचा कौन है, ये जो होता है ना आपके जो कहीं भी नहीं आ पाता है ना, वो पढ़ाऊंगा मैं आपको। ये वाला तैयार है ना तीस तारीख से, है ना। चलिए ऑल the best, खुश रहना। ब्रह्मास्त्र बैच सभी एग्जाम का बेस बनने वाला है आपका। दोबारा तो स्टार्ट इसको अब बाद में करेंगे, पहले इसको पूरा पढ़ा दूँ एक बार, फिर स्टार्ट करूँगा बाद में ना। दोबारा तो अब इसको अगले साल करूँगा, इस साल नहीं कर पाऊँगा। आप आराम से पढ़ो जिन्होंने बैच लिया है, कोई समस्या नहीं है ना आपको बैच में। दिल भेज दो ब्रह्मास्त्र बैच वालों एक बार, अगर कोई समस्या आपको नहीं आ रही है बैच के अंदर, पढ़ने में अच्छा लग रहा है तो जो ब्रह्मास्त्र बैच वाले हैं वो दिल भेज दीजिए एक बार, फिर एंड करते हैं क्लास को ना। कल सुबह क्लास होगी, बड़ी क्लास होगी, तैयार रहना उसके लिए। दिल्ली पुलिस सारे एग्जाम में काम आएगा रे। कैपिटल करेंसी वो इसमें है ना, कैपिटल करेंसी भी इसमें पढ़ाऊंगा, ठीक है। मैं आपको कल बताऊंगा ना, एक मैं आपको छोटी वीडियो बनाऊंगा, उसमें बता दूंगा मैं आपको कौन कौन से टॉपिक। डेली दस सवाल होते हैं, डेली दस सवाल होते हैं ना, तो दस टॉपिक डेली लूंगा ना, दस टॉपिक लूंगा डेली, उनके पांच पांच सवाल डेली पढ़ाऊंगा ना। जैसे करेंसी ले ली, एक क्वेश्चन में करेंसी ले लिया, एक क्वेश्चन में डांस ले लिया, एक में फेस्टिवल ले लिया, ऐसे लेने वाला हूँ, ठीक है। दस टॉपिक ले लेंगे हम जो है, एक एक में आपके संगठन ले लिया हमने, दस टॉपिक लेंगे, उसके पांच पांच सवाल पढ़ाऊंगा डेली। सोचिए आप, तीस दिन पढ़ाने वाला हूँ, तीस गुणा पाँच, हर टॉपिक के डेढ़ सौ सवाल आपके होने वाले हैं। अगर ये एक महीने मैंने कर दिया ना, अगर आपने एक महीने मुझसे ये करवा लिया तो यकीन मानना सवाल बाहर नहीं जाने वाला। अरे एक तो एक टॉपिक से इससे अधिक सवाल थोड़ी बनेंगे। मैं इतने सवाल पढ़ा दूंगा आपको एक महीने में ना, हर टॉपिक के दस टॉपिक ले लेंगे हम लोग, आपके करेंसी का, डांस का, फेस्टिवल का, ऑर्गेनाइजेशन का, राजधानी का, राजधानी का, ऐसे लेंगे दस टॉपिक, दस के दस पढ़ा दूंगा मैं आपको, एक महीने पढ़ाऊंगा, हर टॉपिक का डेढ़ सौ सवाल तैयार आपका हो जाएगा। इतनी करेंसी होंगी डेढ़ सौ, सारे लिखा दूंगा आपको, ठीक है। चलें, ये काम करूंगा मैं ना आपके लिए, अगर आपने करवा लिया तो है, आपने करवा लिया तो है, वरना वैसे मैं घोषणाएं करता नहीं हूँ, करता हूँ तो पूरी करता ही हूँ, आप जानते हो। पर अगर आप करवा लोगे तो ये काम हो जाएगा, ठीक है। बताना कमेंट बॉक्स में कौन कौन तैयार है इस काम के लिए। टूटा हुआ दिल क्यों भेज रहा है डोपा? चलो जय हिंद, thank you. अच्छी लगी हो क्लास तो लाइक कर देना, ये पहल अच्छी लगी हो आपको तो लाइक कर देना। कल सुबह मुलाकात आपसे होने वाली है छः बजे, बड़ी क्लास के अंदर तैयार रहना उसके लिए। सुबह छः से नौ बजे तक कोई भी काम हो छोड़ देना, करंट अफेयर्स का ब्रह्मास्त्र आपके सामने आने वाला है। जय हिंद, thank you.
मुश्किल नहीं कुछ भी इस दुनिया में, तू जरा कोशिश तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा हिम्मत तो कर। अपने सपनों को उड़ान देने के लिए आज ही सब्सक्राइब कीजिए उत्कर्ष चैनल को।